Hello friends, welcome to the StudyIQ's YouTube channel. मेरा नाम है विशाल चौहान और हिस्ट्री की अपनी इस सीरीज में आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे the scramble for Africa. लेकिन आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूँगा कि अगर उन्होंने अभी तक मेरे प्रीवियस सेशंस नहीं देखे हैं, so make sure they watch all those previous sessions. पिछले सभी सेशंस को देखने के लिए आप study iq के चैनल पर जाएंगे तो आपको वहां पर मेरे नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, या अगर आप सिंपली यूट्यूब के सर्च बार पर मेरा नाम लिखते हैं तो भी प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपको, या अगर आप इस वीडियो के नीचे जो पिन कमेंट है उसमें ढूंढेंगे तो वहां पर भी आपको लिंक मिल जाएगा प्लेलिस्ट का। पिछले सेशंस आपको देखना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि आज का जो चैप्टर है scramble for africa, यानी अफ्रीका में इंपीरियलिज्म या कॉलोनियलिज्म किस तरह बढ़ा, ठीक है, ये टॉपिक समझने के लिए आपको पिछले सभी वर्ल्ड हिस्ट्री के टॉपिक्स पढ़ते हुए आना पड़ेगा। आपको पता होना चाहिए कि कॉलोनियलिज्म क्या होता है, न्यू इंपीरियलिज्म को हमने किस तरह डिफाइन किया, किस तरह नए नेशंस जो है वो यूरोप में बने, पोस्ट इंडि-, अ, मतलब, अ, जो वर्ल्ड, जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया पहले यूरोप में और फिर वो आया पहले ब्रिटेन में और फिर यूरोप में आया, तो उसका असर क्या है, ठीक है। और उसके अलावा अमेरिकन रेवोल्यूशन के बाद की घटनाएं, अमेरिकन सिविल वॉर, ये सारी चीज़ें आपको कनेक्ट करते हुए आना पड़ेगा। अगर इन सारे टॉपिक्स को आप कनेक्ट नहीं करेंगे और उससे पहले रेनेसांस, एज ऑफ एनलाइटमेंट, वो सारी चीज़ें अगर आप नहीं जोड़कर पढ़ते हैं तो आगे आने वाले टॉपिक्स और आज का जो टॉपिक है scramble for africa आप नहीं जोड़ पाएंगे ठीक से। So make sure you watch all those previous sessions. पिछले सेशंस को एक्सेस करने के लिए आपको प्लेलिस्ट में जाना पड़ेगा। एज I said, YouTube के सर्च बार पर मेरा नाम लिखिए, आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। और जैसे कि मैंने हमेशा से कहा ही है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्स को इकट्ठा कर ही रहे हैं, लेकिन हमारा मेन एम्फेसिस होता है कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पर। सो अगर आप पिछले सेशंस देखते आएंगे तो जो मेरे पढ़ाने की आइडियोलॉजी है, जो कॉन्सेप्ट बिल्ड मैं करता आ रहा हूँ, जो ग्लोबल पर्सपेक्टिव, ग्लोबल सोच जो है वो डेवलप जो करना चाहता हूँ मैं आपकी, जो ग्लोबल पर्सपेक्टिव जनरेट करना चाहता हूँ मैं आपका, उस आइडियोलॉजी के साथ आप नहीं जुड़ पाएंगे अगर आप पिछले सेशंस नहीं देखते हैं तो। उसके अलावा अगर आप सिविल सर्विसेज के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो study iq की एप्लीकेशन पर आपको अवेलेबल है एक स्मार्ट कोर्स, वो थरो स्मार्ट कोर्स जिसमें 1300 से प्लस वीडियोस अवेलेबल है, डेली करंट अफेयर अपडेट होता है, डेली के आंसर राइटिंग प्रैक्टिस होती है, डाउट सॉल्विंग, पूरा का पूरा पैकेज अवेलेबल है। Make sure you check that out. The link for the application is right under this video. इस वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन है उस डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन इंस्टॉल करने का लिंक मिल जाएगा। खैर, शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। सो, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, दिस इज द मैप। ये मैप है European colonies of the world का, ठीक है, यानी पूरी दुनिया में कहां कहां पर यूरोपियन कॉलोनीज फैली हुई हैं। सो ये मैप मैंने आपको पहले भी फैली हुई थी मतलब, राइट, और ये मैप मैंने आपको पहले भी दिखाया है। अब इस मैप में जहां जहां पर जो कॉलोनीज है ना, इसका मतलब ये नहीं है कि एट अ गिवन टाइम जो है वो ये सारी कॉलोनीज मौजूद थी। दिस इज, ये कोई एक स्पेसिफिक टाइम बैंड में नहीं, लेकिन ओवर द पीरियड टोटल जो है वो कहाँ कहाँ पर किस किस कंट्री की कॉलोनीज रही। तो ये मैप मैंने आपको पहले भी दिखाया है। इसमें आज हमें अफ्रीका में अफ्रीका में जो न्यू इंपीरियलिज्म आया उसके तहत जो कॉलोनीज एस्टेब्लिश हुई हैं, आज हम उसे समझने की कोशिश करेंगे। तो मैंने पिछले टॉपिक में आपको न्यू इंपीरियलिज्म डिफाइन किया था कि क्या है। अगर आपने न्यू इंपीरियलिज्म नहीं समझा है तो पिछले टॉपिक को आप जरूर देखिएगा। उसमें मैंने आपको बताया था कि जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ने यूरोप में हिट किया, मेनलैंड यूरोप में हिट किया, और यूरोप में जब नए यूनिफाइड नेशंस उभर कर आए तो यूरोप में क्या बढ़ गया? यूरोप में जो है वो इंडस्ट्रीज बढ़ गई और यूरोप में पहले ब्रिटेन जो है वो क्रिएट कर रहा था। Britain was the sole manufacturer of what industrial products, but now Europe, other European powers had all, all, uh, already, और इन्होंने भी जो है वो क्या करना शुरू कर दिया, बड़े लेवल पर इंडस्ट्रियल जो है वो प्रोडक्ट्स तैयार करने शुरू कर दिया, जिससे हुआ क्या, जिससे सरप्लस हो गया, यानी कि पहले डिमांड बहुत ज़्यादा थी तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया नेचुरली कहाँ पर, ब्रिटेन में। फिर धीरे धीरे वो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जब यूरोप में आया तो सप्लाई बहुत ज़्यादा हो गई, तो अब मार्केट्स चाहिए, और मार्केट्स किस तरह के आइडियल हैं एक मर्केंटाइल कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के लिए? कॉलोनियल मार्केट्स जो हैं वो आइडियल हैं। क्यों? क्योंकि मैंने आपको पूरा थॉरली समझाया है कि एक कॉलोनी जो है वो आपको तीन चीज़ें प्रोवाइड करती हैं। पहला, आपको जो है वो अनइंटरप्टेड अनरिस्ट्रिक्टेड जो है वो एक्सेस टू रॉ मटेरियल्स, उसके अलावा आपको मार्केट भी देती है प्लस लेबर भी देती है, तीनों चीज़ें प्रोवाइड करती हैं। सो भारत या साउथ ईस्ट एशिया के अन्य कई सारी कंट्रीज यूरोप की बड़ी शक्तियां, जो वेस्टर्न यूरोप की बड़ी शक्तियां जैसे ब्रिटेन, फ्रांस, स्पेन, पुर्तगाल, नीदरलैंड्स, इनकी ऑलरेडी वहां पर कॉलोनीज थी। उसके, उसके अलावा new world, the Americas, North America, South America, Central America, यहां पर भी जो वेस्टर्न यूरोपियन कॉलोनिस्ट हैं, इंपीरियलिस्टिक शक्तियां हैं, उनकी कॉलोनीज थी। लेकिन after the after the American revolution and उसके बाद धीरे धीरे जो है वो फ्रेंच रेवोल्यूशन आया। फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद नेपोलियोनिक वॉर्स के बाद धीरे धीरे जो अमेरिकाज है यानी जो न्यू वर्ल्ड है वहां पर डीकोलोनाइजेशन का फेज आया। और जैसे कि हमने समझा ही कि नॉर्थ अमेरिका में यूएस अलग हो गया, कनाडा जो है वो फिर भी ब्रिटेन के कंट्रोल में रहा, लेकिन काफ़ी सारी जो है वो हाई एशियन रेवोल्यूशन वगैरह हमने पढ़ी है, ठीक है। सो डीकोलोनाइजेशन का पहला फेज न्यू वर्ल्ड में आया। दैट मीन्स जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हिट कर रहा है और अब जो डिमांड बढ़ रही है उस नॉट नॉट डिमांड लेकिन जो सरप्लस बढ़ गया है उसके लिए मार्केट अगर चाहिए तो खिलाड़ी, इंपीरियलिस्टिक खिलाड़ी जो है वो अमेरिका से भी आ गया है, एक यूनाइटेड स्टेट्स, और एशिया में भी एक इंपीरियलिस्टिक खिलाड़ी है जापान, और यूरोप में नए इंपीरियलिस्टिक आ गए, नए जो है वो कॉलोनियल शक्तियां इकट्ठा होने लगी। वो कौन कौन सी थी?
जर्मनी और इटली दो यूनिफाइड नेशंस। उसके अलावा बेल्जियम भी एक नया जो है वो देश बना था, वो भी अपने आप को एक कॉलोनियल शक्ति के रूप में एस्टेब्लिश करना चाह रहा था। तो जो पुराने प्लेयर्स हैं यूरोप के, वेस्टर्न यूरोप के, स्पेन, पुर्तगाल, फ्रांस, ब्रिटेन, ठीक है, और जो नए प्लेयर्स आए कौन कौन से, जर्मनी, इटली, बेल्जियम, नीदरलैंड्स पहले से भी था, ठीक है, और उसके अलावा यूएस, अमेरिका से और एशिया से जापान। इन सभी लोगों ने जो नई कॉलोनीज एस्टेब्लिश करनी शुरू करी है अफ्रीका और साउथ ईस्ट एशिया में, इसको हमने कहा है न्यू एम्पेरियलिज्म, ठीक है, क्योंकि अमेरिकाज डिकॉलोनाइज हो गया, अमेरिकाज को हमने इंक्लूड नहीं किया। सो मैंने आपको पिछले टॉपिक में न्यू इंपीरियलिज्म, ये सारी चीजें मैंने आपको समझा दी हैं, ठीक है। आज हमें समझना है कि किस तरह अफ्रीका को बांटा गया यूरोपियन शक्तियों द्वारा, ठीक है। सो इस मैप के जरिए, इस मैप को, ये मैप मैंने आपको पहले भी दिखाया था, इस मैप में आप क्लियरली देख सकते हैं कि नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में जो ये पिंक वाला पार्ट था, अगर आपने मैप पहले फॉलो किया मेरे साथ तो मैंने आपको बताया था ये पिंक वाला जो पार्ट है ये ब्रिटेन के पास है। सो आप देख रहे हैं नॉर्थ अमेरिका का जो ईस्ट कोस्ट है वो ब्रिटेन के पास है, बीच में फ्रांस, और जो येलो वाला पार्ट है वो स्पेन, जो ग्रीन वाला पार्ट है वो पोर्टुगल। सो नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में जो मुख्य कॉलोनीज हैं वो वही चार वेस्टर्न यूरोपियन शक्तियां, यानी कि ब्रिटेन, फ्रांस, स्पेन और पुर्तगाल की, पोर्टुगल की, ठीक है। लेकिन ये जो अलास्का वाला पार्ट आपको रेड दिख रहा है, ये बाद में रशिया ने बहुत बाद में, यानी एटीन सेंचुरी के बाद में, एटीन सेंचुरी के लास्ट में जाकर, नॉट एटीन लेकिन नाइनटीन सेंचुरी के और ट्वेंटी सेंचुरी के शुरुआती डेकेड्स में एक्वायर किया इन्होंने। या आप इस तरह बोलिए कि वर्ल्ड वॉर के तहत जो है वो एक्वायर किया है रशिया ने ये अलास्का वाला रीजन, ठीक है। लेकिन अन्य जो कॉलोनीज है नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका में, ये जब से एक्सप्लोरेशन शुरू हुआ है फिफ्टीन सेंचुरी में, तब से वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज ने इनको कॉलोनाइज करना शुरू कर दिया था। लेकिन मैंने आपको बताया कि after Napoleonic wars and following the revolutions of American and then French, ये अमेरिकाज जो है वो डीकोलोनाइज हो गए कुछ हद तक, और यहाँ पर जो है वो बड़ी शक्तियाँ उभर कर आई। तो डीकोलोनाइजेशन ऑफ अमेरिका एक अलग से टॉपिक लूंगा, लेकिन पॉइंट ये है कि जो हम न्यू इंपीरियलिज्म पढ़ते हैं ना, जब हम न्यू इंपीरियलिज्म समझ रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए ओल्ड इंपीरियलिज्म क्या था। तो ओल्ड इंपीरियलिज्म के तहत आता है, आता है कि जब वेस्टर्न यूरोपियन शक्तियों ने अमेरिकाज को कॉलोनाइज किया पहला, वेस्टर्न यूरोपियन शक्तियों ने भारत और साउथ ईस्ट एशिया को जो कॉलोनाइज किया है, ठीक है, दिस इज ओल्ड इंपीरियलिज्म और द फर्स्ट फेज ऑफ इंपीरियलिज्म और the first phase of colonial expansion, ठीक है। But with the advent of industrial revolution in mainland Europe, mainland Europe में भी ऐसे नेशंस एस्टेब्लिश हुए जो अब, अब अपने आप को कॉलोनियल शक्तियों के रूप में एस्टेब्लिश करना चाहते थे।
लेकिन भारत और साउथ ईस्ट एशिया ऑलरेडी बटे हुए थे। चाइना अपने आप में एक बड़ी शक्ति था, जापान भी इंडस्ट्रियलाइज कर रहा था अपने आप को, ठीक है। नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में यूएस जो है वो एक बड़ी कॉलोनियल शक्ति थी और अन्य अमेरिकाज जो है वो अपने आप को आज़ाद कर रहे थे या ऑलरेडी वहां पर एस्टेब्लिश्ड कॉलोनीज थी। तो केवल दो ही ऐसे रीजन रह जाते हैं, अफ्रीका और साउथ ईस्ट एशिया के अन्य बहुत सारे जो द्वीप देश हैं, ठीक है, आइलैंड वाले देश हैं, उनको कैसे कॉलोनाइज किया गया तो मैं आपको समझाऊंगा। तो सबसे पहले आज हम अफ्रीका को समझेंगे। एशिया में साउथ ईस्ट एशिया वो सारी चीज़ें हम एशिया वाला टॉपिक अलग से लेंगे, ठीक है। लेकिन पहले हम समझते हैं कि अफ्रीका को किस तरह कॉलोनाइज किया गया। तो ये अफ्रीका वाला मैप मैंने आपको पहले भी दिखाया है। इसमें देखिए क्लियरली जो ब्लू वाला है वो फ्रांस के पास है, जो पिंक वाला है वो ब्रिटेन के पास है, जो ग्रीन है वो पोर्टुगल के पास है, जो येलो है वो स्पेन के पास है। उसके अलावा आपको यहाँ पर क्लियरली नजर आ रहा है जो डार्कर सा कलर है सदर्न टिप में देखिए, सदर्न पार्ट में देखिए african पेनिनसुला के, दिस इज जर्मनी, ठीक है। और इस मैप में आप ध्यान से ढूंढने की कोशिश कीजिए। बाकी इसी चीज को आज हम डिटेल में पढ़ेंगे कि कैसे, कैसे जो है वो अफ्रीका को किया गया कॉलोनाइज। सो आई होप आपको इंपीरियलिज्म समझ आया होगा, ओल्ड इंपीरियलिज्म या first phase of colonial expansion आपको समझ आया होगा, जिसमें न्यू वर्ल्ड भारत और साउथ ईस्ट एशिया को कॉलोनाइज किया गया। लेकिन after the advent of industrial revolution in mainland Europe, mainland Europe में जब नए राष्ट्र बन गए और उनको जब कॉलोनीज चाहिए थी तो कॉलोनीज कहाँ बची, केवल कौन सा ज्योग्राफिकल रीजन बचा, तो साउथ ईस्ट एशिया में कुछ जगहें बची, चाइना में कुछ जगह बची, ठीक है, और अफ्रीका पूरा का पूरा कॉन्टिनेंट जो है वो कॉलोनाइज करने के लिए अवेलेबल था। सो आज हम यही समझेंगे कि नाइनटीन्थ सेंचुरी के मध्य तक यानी कि 1850 तक मेनलैंड अफ्रीका को कॉलोनाइज क्यों नहीं किया गया था और 1850 के बाद ही मेनलैंड अफ्रीका जो है वो कॉलोनाइज क्यों किया गया, यानी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद ही मेनलैंड अफ्रीका को कॉलोनाइज कैसे किया जा सका, हम ये समझेंगे, उससे पहले क्यों नहीं किया। सो, आज हम ये पूरा टॉपिक जो है वो डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो लेकिन ये सबसे पहला आपका कॉल जो यूरोपियन कॉलोनीज वाला जो मैप है आपको ठीक से इसके बारे में पता होना चाहिए। सो, इसकी मैं साइड में खड़ा हूँ, इसकी या तो आप जो है वो स्क्रीनशॉट ले लीजिए या आप गूगल पे अगर सर्च करेंगे अगर इस मैप के बारे में European colonies of the world, तो आपको ये मैप गूगल सर्चेज में मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड करके इसको रट लीजिए, इस मैप को देखिए, ठीक है। मैंने आपको बताया था ना स्ट्रेटेजिक पोस्टिंग, मैंने आपको स्ट्रेटेजिक स्ट्रेटेजिक पोस्टिंग समझाई थी। भारत की इंपॉर्टेंस क्या है, भारत की इंपॉर्टेंस है कि भारत हिंद महासागर का जो ट्रेड है, इंडियन ओशियानिक जो ट्रेड है, उसमें ईस्टर्न एशिया को वेस्टर्न एशिया से कनेक्ट करता है।
और जो एटलांटिक ट्रेड है जो कि इंडियन ओशियनिक ट्रेड से जुड़ेगा, उसको प्रोटेक्ट, प्रिजर्व और उसके लिए बहुत सारे रिसोर्सेज प्रोवाइड करता है। तो भारत की ये इंपॉर्टेंस है। अफ्रीका की क्या इंपॉर्टेंस है? अफ्रीका के पेनिनसुला की इंपॉर्टेंस है इंडियन ओशियनिक ट्रेड और अटलांटिक ओशियनिक ट्रेड के बीच में एक कनेक्टर का काम करता है african पेनिनसुला। सो जिसके पास african पेनिनसुला पे कोस्टल जो है वो पोस्ट होंगी तो वो आसानी से Atlantic as well as Indian ocean trade को कंट्रोल कर सकता है। ठीक है, so this was the strategic importance of Africa and India, आपको पता होनी चाहिए। सो आइए अब हम देखते हैं कंटेम्प्ररी अफ्रीका का मैप, तो कि प्रेजेंट डे में अफ्रीका के क्या हाल है। ठीक है, so this is the whole of our African continent. इस मैप में आप देख रहे हैं ये पूरा african कॉन्टिनेंट है, राइट। और इसमें प्रेजेंट डे जितनी भी कंट्रीज हैं वो सभी कंट्रीज कब एस्टेब्लिश हुई ये उसका मैप है। ठीक है, so starting from the south आप यहां पर देखेंगे रिपब्लिक ऑफ south africa जो कि 1931 में बना। ठीक है, उसके अलावा बीच में आपको लेसोथो नजर आ रहा है रिपब्लिक ऑफ south africa में, वो 1966 में बना। उसके अलावा साइड में आपको south africa के ईस्ट साइड में आपको नजर आ रहा है Swaziland, Mozambique, Madagascar, Zimbabwe, Botswana, Namibia, Angola, Zambia, Congo है बीच में, ठीक है, जायर जिसे कहते हैं, तंजानिया, अगर आप ईस्ट साइड जाएंगे तंजानिया, कीनिया। उसके अलावा जो हॉर्न है किसका, ये जो सींग है अफ्रीका का, वहां पर आपको सोमालिया, इथियोपिया नजर आएगा, इजिप्ट नजर आएगा, सूडान नजर आएगा। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीज हैं, आज हम इनके बारे में डिटेल में समझेंगे। ठीक है, अब अफ्रीका की सबसे पहली मैंने आपको बताया ना स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है, लेकिन वो स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस किस हिसाब से बताई मैंने कि जो Indian ocean trade, Indian ocean में जो ट्रेड हो रहा है और जो अटलांटिक ओशियन में ट्रेड हो रहा है उसको कनेक्ट करने के लिए, ठीक है, और अफ्रीका से स्लेव्स ले जाने के लिए। तो इन दोनों कामों को करने के लिए आपके पास केवल कोस्ट लाइन होनी चाहिए, उससे काम चल जाएगा। ठीक है, और वो चलता भी रहा 1850 के लगभग तक। सो 1450s से लेकर 1850 यानी 400 सालों तक 1450s में पुर्तगाल ने बड़े लेवल पर, नॉट बड़े लेवल पर, लेकिन आप ये कह सकते हैं कि पुर्तगाल ने पहली बार इफेक्टिवली एक कोस्ट लाइन अपने कंट्रोल में ली, अफ्रीका की अपने कंट्रोल में ली। ट्रेड तो पहले से हो रहा था लेकिन अपने कंट्रोल में ली, ठीक है, यानी कॉलोनाइज करना शुरू किया। सो 1450s में यूरोप ने सबसे पहले अफ्रीका को कॉलोनाइज करना शुरू किया, लेकिन केवल कोस्ट लाइन को कॉलोनाइज कर सके।
और 1450 से लेकर 1850s तक अफ्रीका की केवल और केवल कोस्ट लाइन एक्वायर कर सके। और कौन सी कोस्ट लाइन? देखिए, ये जो वेस्टर्न अफ्रीका का जो बल्ज है, इसमें आप क्लियरली देख सकते हैं कि ये छोटे-छोटे कंट्रीज में टूटा है, और जो भी रीजन छोटे-छोटे पॉलिटिकल हिस्से में टूटा है, यहाँ यानी कि वहां पर दो चीजें होंगी। पहली चीज, वहां पर रिसोर्सेज बहुत ज्यादा होंगे, दूसरी चीज वहां पर पॉलिटिकल शक्तियां बहुत ज्यादा होंगी, इसीलिए वो छोटे-छोटे हिस्से में टूटा है। तो आज हम देखेंगे यही जो वेस्टर्न अफ्रीका वाला जो पार्ट है ना, ठीक है, यहां पर नीचे आप देख रहे हैं लाइबेरिया, उसके अलावा आपको यहां पर नाइजीरिया नजर आएगा और गिनी, सिएरा लियोने, घाना वगैरह, ये सब जो कंट्रीज है ना, ये किस तरह पहले सबसे शुरुआत में कॉलोनाइज हुई, ठीक है। खैर, this is the contemporary map of Africa. मैं साइड हो जाता हूं, आपने अगर स्नैप स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए, ठीक है। और यहां पर जो है वो आपको नजर आएगा हर एक african country कब जो है वो इंडिपेंडेंस गेन करी उन्होंने और कब वो एज अ कंट्री कब फॉर्म हुए। खैर, अब देखते हैं ये अगला मैप। अब now this is the map of the natural resources of Africa. ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि अफ्रीका के नेचुरल रिसोर्सेज आखिर थे क्या। तो मैंने आपको बताया ना, 1850 तक तो केवल कोस्ट लाइन तक ही कॉलोनियल शक्तियां मौजूद थी। कोस्ट लाइन कहने का मतलब ये आपका वेस्टर्न कोस्ट लाइन पूरी की पूरी नीचे तक, केप ऑफ गुड होप तक, ठीक है, और ईस्टर्न कोस्ट लाइन पूरा का पूरा रेड सी तक, जो ये हॉर्न है किसका, अफ्रीका का, और रेड सी तक जो इजिप्ट के जो कोस्ट लाइन है, ये कॉलोनियल कंट्रोल में थे, ठीक है। लेकिन, लेकिन 1850 के बाद ऐसी क्या घटना घटी, या 1820 के बाद ही ऐसी क्या घटना घटी कि धीरे-धीरे कॉलोनियल शक्तियां मेनलैंड यूरोप में एंटर, मेनलैंड अफ्रीका में एंटर करती गई। और जैसे-जैसे ये मेनलैंड अफ्रीका में एंटर किया इन्होंने, वैसे-वैसे इन्होंने पाया कि अफ्रीका में तो रिसोर्सेज का भंडार है। अफ्रीका में तो, दक्षिण अफ्रीका में देखिएगा, सोना, gold, diamonds, diamonds, copper, crude oil, diamonds, coffee, grains, gold, oil, crude oil, petroleum, natural gas, iron ore, copper, uranium, ठीक है। तो यहां पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि जो इंपीरियलिस्टिक शक्तियों को चाहिए था मिनरल्स, यानी कि मेटलिक ओर्स, फ्यूल, चाहे वो कोल के फॉर्म में हो, और खास तौर पर ज्यादा, ज्यादा क्या, ज्यादा जो है वो oil wealth, petroleum, crude oil, उसके अलावा कॉफी, गोल्ड और डायमंड, ये कुछ ऐसी चीजें हैं जिन्होंने यूरोपियंस की आंखें चमका दी, ठीक है। जब यूरोपियंस मेनलैंड अफ्रीका में एंटर किए तब उन्हें पता चला कि अफ्रीका में तो रिसोर्सेज का भंडार है, तो हमें जल्द से जल्द अफ्रीका को कॉलोनाइज करना चाहिए।
यही वो होड़ है जिसको हमने कहा है न्यू इंपीरियलिज्म। 1850 के बाद ऐसी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स हुई इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की वजह से, जिससे अब african, अब यूरोपियंस मेनलैंड africa में एंटर कर सकते थे। तो आपके सामने सवाल ये होगा कि पिछले 400 सालों से क्यों नहीं कर रहे थे ये काम? वो 400 साल पहले भी तो कर सकते थे। सो 1450 से 1450 में अगर यूरोपियन ने पहली बार african कोस्टलाइन को कॉलोनाइज कर लिया था, तो 1850 तक उन्होंने एंटर क्यों नहीं किया? सवाल ये है। तो जवाब ये है कि africa is at, africa के जो मेनलैंड वाला हिस्सा है वो है, वो क्लियरली ट्रॉपिकल रीजन है। पूरा का पूरा africa आप बोल सकते हैं कि ट्रॉपिकल रीजन है, ठीक है। और जो ट्रॉपिकल क्लाइमेट में जो ट्रॉपिकल बैक्टीरियाज होते हैं, ट्रॉपिकल पैथोजेंस हैं, और ट्रॉपिकल जो बीमारियां हैं वहां पर, जो डिसीजेज हैं, वो टेम्परेट यूरोपियन रीजन में रहने वाले गोरी चमड़ी वाले जो यूरोपियंस हैं वो नहीं सह सकते थे, राइट। दैट मीन्स जैसे ही वो यूरोप में आते थे उन्हें मलेरिया हो जाता था, उन्हें डेंगू हो जाता था, उन्हें टाइफस हो जाता था, उन्हें येलो फीवर हो जाता था, उन्हें हे फीवर हो जाता था, और इस तरह की बहुत सारी बीमारियां थी जिनके प्रति african ट्राइब्स ने या तो इम्यूनिटी डेवलप कर ली थी या तो उनके लिए रेजिस्टेंस किसी ना किसी तरीके का नेचुरल और आर्टिफिशियल क्रिएट कर लिया था, तो वो सस्टेन कर रहे थे, ठीक है। और अगर नहीं भी कर रहे थे तो उनकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी कम थी। लेकिन over the period, medieval period से धीरे धीरे अर्ली मॉडर्न में आते आते, यानी नाइनटीन सेंचुरी तक आते आते, यूरोपियंस ने अपने अपने कॉन्टिनेंट में भी कई सारी बीमारियों का इलाज ढूंढ लिया था। उसके अलावा north America, south America, Bharat में, ठीक है, इन सारे रीजन से जैसे जैसे वो कांटेक्ट में आए तो उन्होंने बीमारियों का इलाज जो है वो ढूंढ लिया। अब आप कहेंगे भारत में भी तो टेम्परेट रीजन है, भारत की बीमारियां क्यों नहीं लगी उन्हें? तो जवाब यह है कि भारत के साथ यूरोपियन ट्रेड बहुत लंबे समय से चल रहा है, तो जो भारत के पैथोजेंस हैं वो बहुत पहले से इंट्रोड्यूस्ड हैं यूरोप में, तो इम्यूनिटीज जो है वो ओवर द पीरियड डेवलप्ड है। तो आप कहेंगे africa की प्रॉक्सिमिटी तो ज्यादा है, ठीक है, यूरोप से, africa के पैथोजेंस जो है वो africa से बीमारियां यूरोप में पहले क्यों नहीं आई? तो जवाब ये है कि africa से यूरोप में, मैंने आपको रोमन एम्पायर का मैप दिखाया ना, उसमें आप कहेंगे जो, जो नॉर्दर्न africa वाला जो पार्ट है वो तो रोमन एम्पायर का हिस्सा था ही, मेडिटेरेनियन को एनसर्कल करने वाला जो पूरा रीजन है, ठीक है। जवाब ये है कि जैसे ही आप देखिए, ये आपको मैप दिख रहा है, सो इसका जो ये नॉर्दर्न africa वाला जो हिस्सा है ये क्लियरली किसका हिस्सा था? रोमन एम्पायर का। लेकिन इसके जस्ट नीचे क्या है? सहारा डेजर्ट है, ठीक है। इजिप्ट के नीचे क्या है? सहारा डेजर्ट है। सो कोई भी यूरोपियन शक्ति एंशिएंट मेडिवल पीरियड से लेकर 1850 तक इस सहारन डेजर्ट को सक्सेसफुली बड़ी संख्या में पार करके मेनलैंड अफ्रीका में नहीं आ सकी। तो ये सहारा डेजर्ट ने एक बहुत बड़ा ब्लॉकेड का काम किया, जिससे मेनलैंड अफ्रीका और वेस्टर्न अफ्रीका में रहने वाली जो मैक्सिमम पॉपुलेशन है उनका यूरोप के साथ जो है वो लेना देना नहीं बढ़ सका। और फिर इस्लाम के डेवलपमेंट के बाद इस्लाम ने जब धीरे धीरे इजिप्शियन इस पूरे रीजन को और नॉर्थ अमेरिकन वाले, नॉर्थ african वाले रीजन को कंट्रोल में लिया, तो यूरोपियंस फर्दर जो है वो आगे नहीं आ सके। ठीक है, एक ये एक्सप्लेनेशन भी है कि क्यों african बीमारियाँ यूरोप तक नहीं पहुँच सकी, सहारा एक बहुत बड़ा कारण था। और जब 1450 के बाद समुद्री रास्ते से यूरोपियंस ने जाने की कोशिश करी तो मेनलैंड तो कोस्टल रीजन से आगे वो नहीं जा सके, क्योंकि कोस्टल रीजन में उन्होंने दूरी बनाकर रखी। ठीक है, क्योंकि जैसे ही वो आगे जाते थे, जैसे ही वो मेनलैंड अफ्रीका में पहुँचते थे, तो जो वहाँ की बीमारियाँ हैं, ट्रॉपिकल डिसीज हैं, वो जो है वो यूरोपियंस को अपनी चंगुल में ले लेती थी। ठीक है, लेकिन अठारह उन्नीसवीं सदी में ऐसा क्या हुआ? उन्नीसवीं सदी में हुई बीमारियों के खिलाफ दवाइयाँ डेवलप होना शुरू हुई with the increase in industrial revolution के धीरे धीरे, और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की वजह से और जो है वो कई सारे इन्वेंशंस हुए। उसमें क्विनाइन का जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट 1820 में क्विनाइन जो है वो डेवलप हुई है। और क्विनाइन क्या है आप भली भांति समझते हैं, वो एक सक्सेसफुल दवाई है किसके लिए? मलेरिया के लिए। और उसके अलावा अन्य कई सारी जो है वो टेक्नोलॉजी, जैसे रेलवेज डेवलप हुआ, बेटर वेपनरी डेवलप हुई। 1450 से लेकर 1850 तक, ठीक है, या उससे पहले यानी नाइनटीन सेंचुरी के शुरुआत, शुरुआती डेकेड्स तक, पुर्तगालियों ने जो african किंगडम्स थी ना, जो भी वहां के ट्राइबल चीफ्स थे, वो यूरोपियन से हथियार खरीदते थे बड़ी संख्या में। मान लीजिए अगर फ्रेंच कॉलोनाइज करने की कोशिश कर रहे हैं तो पुर्तगालियों से हथियार खरीद लेंगे और फ्रेंच को हरा देंगे, ठीक है, उन्हीं बंदूकों से। लेकिन धीरे धीरे हुआ क्या, यहां पर जो अफ्रीका को कॉलोनाइज किया गया है वो यूरोपियंस ने जब एक साथ जुड़ गए, यूरोपियंस ने एक जो है वो कॉन्फ्रेंस करी कि अगर हम आपस में लड़ते रहेंगे तो अफ्रीका कॉलोनाइज नहीं कर सकेंगे। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट समझाऊंगा, ठीक है, धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं। तो यहां पर सबसे पहला हमने देखिए इस मैप में हमने क्या देखा, this is the natural wealth of Africa, ठीक है, और इस नेचुरल वेल्थ के पीछे ही अफ्रीका को लिबर्टी, अफ्रीका को, अफ्रीका में डेमोक्रेसी एस्टेब्लिश करने का काम जो है वो यूएस और अन्य कई सारी कंट्रीज ने किया है। ठीक है, तो ये खेल चलता है एक बहुत इंपॉर्टेंट कि वहां पर अगर कोई और शासन कर रहा है तो उसको जो है वो मीडिया के यूज से बदनाम कर दो और फिर अपने ट्रूप्स वहां पर भेज दो, एक सूडो गवर्नमेंट एस्टेब्लिश कर दो और फिर वहां से सस्ते दामों पर ऑयल्स को एक्सट्रैक्ट करो। तो इकोनॉमिक कॉलोनाइजेशन किस तरह हुआ है आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू, मैं आपको समझाऊंगा, लेकिन पहले वर्ल्ड वॉर टू तक पहुंचते हैं धीरे धीरे, ठीक है, उसके बाद समझाऊंगा यूएस की फॉरेन पॉलिसी, भारत की क्या जगह है उस फॉरेन पॉलिसी में, ठीक है, ये अरेबियन रीजन में, ये जितना भी इस्लामिक रीजन है, इसका क्रिश्चियनिटी के जो रीजन है उनके साथ क्या कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, ये पूरा मैं आपको समझाऊंगा कि इथियोपिया में क्या हुआ था, सूडान में क्या हुआ था, इराक ईरान में क्या कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, सारी चीज़ें हम धीरे-धीरे बहुत बेहतरीन तरीके से डेवलप करेंगे इनके कॉन्सेप्ट्स को। लेकिन ये नेचुरल वेल्थ वाला आपको मैप ध्यान होना चाहिए। ये ऐसा नहीं है, दिस इज नॉट एग्जैक्ट, आप ये नहीं कहेंगे कि बिल्कुल एग्जैक्ट है, दिस इज द आपको अंदाजा लगाने के लिए कि किस रीजन में क्या अवेलेबल है अफ्रीका में, ठीक है। तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि जो काम की चीजें हैं प्रेजेंट डे में, जो किसी नेशन को सबसे ज्यादा जो है वो शक्ति प्रोवाइड कर सकती हैं, ऐसी चीजें अफ्रीका में भर भर के हैं। सोना, प्रेजेंट डे में करेंसी क्या है, गोल्ड और ब्लैक गोल्ड, ठीक है, पेट्रोलियम, और ये दोनों ही चीजें अफ्रीका में भर भर के हैं। दैट मीन्स अगर अफ्रीका में एक ढंग का, मतलब एक बड़े अच्छे लीडर्स और एक ऑर्गेनाइज तरीके से अगर उन्होंने अपने लीडरशिप जो है वो निभाई होती, तो अफ्रीका एक ग्लोबल पावर बनने की सारे इंग्रेडिएंट्स अफ्रीका के पास, ठीक है। अफ्रीका के पास एक बहुत बड़ी ज्योग्राफिकल बाउंड्री है, ठीक है, नेचुरल रिसोर्सेज है, ह्यूमन रिसोर्सेज हैं, बड़े बड़े लंबे चौड़े आदमी औरत हैं जो कैपेबल हैं, ठीक है, और रिसोर्सेज हैं। एक ऐसा समय था, एक मूसा करके एक किंग है, मतलब एक मेडाइवल एजेस का एक किंग है, कहा जाता है कि he was the richest person, और वो आपका वेस्टर्न अफ्रीका, ये जो वेस्टर्न अफ्रीका वाला रीजन है ना, यहाँ पर नीचे जो आपको नजर आ रहा है, ठीक है, जहाँ पर आयरन और छोटे-छोटे कंट्रीज में जहाँ बटा हुआ है, घाना वाले रीजन के आसपास, ठीक है, यहाँ से वो बिलोंग करता था मूसा। और उसके पास सोने की, गोल्ड की बहुत बड़ी जो है वो, मतलब बहुत ज़्यादा सोना था उसके पास, बहुत ज़्यादा। तो खैर गोल्ड रहा भी होगा और आज भी है, बहुत गोल्ड रिसोर्सेज है अफ्रीका में। लेकिन हम यही तो समझने की कोशिश करेंगे किस तरह यूरोपियन कंट्रीज ने उस, उस नेचुरल वेल्थ को एक्सप्लॉइट किया और किस तरह आज तक भी african कंट्रीज को सब्जुगेट किया हुआ है, उस इकोनॉमिक कॉलोनाइजेशन में फंसे हुए हैं वो, वही हम धीरे-धीरे समझेंगे। और अब चाइना, चाइना उतरा है, चाइना ने अब पोर्ट सिटीज जो है वो एक एक करके कैप्चर करना शुरू कर दी है अफ्रीका की। सो हम धीरे-धीरे वहां पर उतरेंगे, ठीक है। सो आइए सबसे पहले समझते हैं Africa before imperialism. So imperialism आने से पहले अफ्रीका के क्या हालात थे, देखिएगा। इन द मिड 1800s, यानी नाइनटीन सेंचुरी के बीच के जो डेकेड्स हैं, before the European domination of Africa, African people were divided into hundreds of ethnic and linguistic groups. आगे मैं आपको एक मैप के माध्यम से बताऊंगा, लेकिन अफ्रीका में सबसे ज्यादा जो है वो कहाँ रहते होंगे लोग, तो आप ऑटोमेटिकली बोल सकते हैं सहारन रीजन में तो नहीं रहते होंगे, लेकिन जो वेस्टर्न अफ्रीका वाला रीजन है ना, ठीक है, वहां पर मौसम और जंगल अनुकूल है इतना कि वहां पर पॉपुलेशन आपको बड़े लेवल पर मिल जाएगी। उसके अलावा जो मेडिटरेनियन के नज़दीक वाले जो रीजन है पूरे नॉर्थ अमेरिका, नॉर्थ अफ्रीका के, वहां पर काफ़ी पॉपुलेशन, काफ़ी ट्राइब्स रहती ही है, ठीक है, या रहती भी थी तब।
Most continue to follow traditional beliefs while others converted to Islam और क्रिश्चियनिटी। ठीक है, इस्लाम का स्वे काफी बड़ा स्वे रहा, मतलब काफी बड़े हद तक इस्लाम जो है वो अफ्रीका में फैला। अब इस्लाम के ऊपर मैंने आपको बोला एक स्पेसिफिक टॉपिक लाऊँगा, जिसमें स्पेसिफिक टॉपिक नहीं, एक पूरी सीरीज होगी, पांच छह टॉपिक होंगे, क्योंकि मैं उसमें इस्लाम कहाँ से बना, ओरिजिन से लेकर प्रेजेंट टाइम तक लेकर आऊंगा और सारी जगह घुमाएंगे हम। सेंट्रल एशिया में उसको हम कनेक्ट करेंगे हुन्स के साथ, उसको हम कनेक्ट करेंगे मंगोल्स के साथ, उसे हम कनेक्ट करेंगे क्रिश्चियनिटी में जो क्रूसेड्स हुई हैं उसके साथ, अफ्रीका में जो आया उसके साथ, भारत में जो फैला उसके साथ, प्रेजेंट डे के सिनेरियो के साथ, सिनेरियो तक जो है वो लेकर आएंगे। तो एंशिएंट यानी कि जो फिफ्थ सिक्स सेंचुरी से लेकर आज तक की जहां जहां पर भी इस्लाम में, मतलब इस्लाम ने जहां जहां पर भी एक्सपेंड किया अपने आप को और जो भी पॉलिटिकल सिनेरियो रहे और आज तक मौजूद है और आगे क्या क्या हो सकता है, उन सारी चीज़ों को हम धीरे धीरे डिस्कस करेंगे। ठीक है, सो खैर, लेकिन पॉइंट यहां पर यह है कि इस्लाम भी फैला और क्रिश्चियनिटी तो ऑब्वियसली यूरोपियंस लेके आए अपने साथ। Now these group spoke more than thousand different languages, बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं अफ्रीका में। Politically they range from large empires that united many ethnic groups to independent villages. अब अफ्रीका में पहले क्या थे, लार्ज एम्पायर से लेकर इंडिपेंडेंट विलेजेस तक। अब देखिए जो प्रेजेंट डे जो मैंने आपको मैप दिखाया अफ्रीका का, उसमें मैंने एक बहुत छोटी चीज जो है वो आपको बताई नहीं और आपने नोटिस करी होगी, वो ये कि अफ्रीका के कई सारी कंट्रीज की बाउंड्रीज जो है वो सीधी लकीरें हैं। ठीक है, और ऐसा लगता है कि किसी ने जो है वो टेबल पे मैप रख के अफ्रीका का सीधी लकीरें खींची हैं। तो आप अगर ऐसा सोच रहे हैं तो आप बिल्कुल भी गलत नहीं सोच रहे हैं, बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप, ऐसा ही हुआ है। ठीक है, अफ्रीका के मैप को रखकर लकीरें जो है वो खींची गई है। लेकिन ये सब लकीरें देखिए यहाँ पर जो है वो एक बहुत बहुत एक छोटी सी चीज़ है, बहुत एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है जो कि जर्नलाइज हो चुका है, नेचुरलाइज हो चुका है, नॉर्मलाइज हो चुका है, हम सब मानते हैं उसे, लेकिन कोई क्वेश्चन नहीं करता। ठीक है, तो मैं चाहता हूँ आप छोटी छोटी चीज़ों को, छोटी छोटी बारीकियों को एड्रेस करना शुरू करें अगर आपको I R ठीक से समझना है तो। राइट, अब देखिए कोई देश देश कब है, है ना। अगर मान लीजिए कल को आपने जो है वो हज़ार दो हज़ार एकड़ ज़मीन खरीदी और आपने जो है वो फेंसिंग लगा दी और बोल दिया कि मैं अपना अलग देश हूँ, आपने अपना झंडा बना लिया, तो क्या आप एक अलग देश कहलाएंगे? नहीं। आप एक अलग देश कब तक नहीं कहलाएंगे? जब तक आस पड़ोस के देश आपको रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे एज अ कंट्री। ये चीज़ हम समझते हैं, ठीक है। लेकिन क्या हमने कभी सवाल किया कि ये ट्रेंड कहां से शुरू हुआ है? राइट, ये ट्रेंड शुरू हुआ है यूरोपियन शक्तियों ने शुरू किया है। जो यूरोपियन कॉलोनाइजर्स थे, ठीक है, वेस्टर्न, सेंट्रल और ईस्टर्न यूरोपियन जो कॉलोनाइजर्स थे, उन्होंने ये ट्रेंड सेट किया है। सबसे पहले वो डिसाइड करते थे कि कौन देश है और कौन देश नहीं है। ठीक है, उनमें से यूएसए, उनमें से अलग होकर यूएसए एक बड़ी शक्ति उभर कर आया।
उनमें से अलग होकर जापान एक बड़ी शक्ति उभर कर आया, उनमें से अलग होकर चाइना, इंडिया एक बड़ी शक्तियाँ उभर कर आए। फिर धीरे धीरे पाकिस्तान, अफगानिस्तान बड़ी शक्ति थी, ईरान, इराक बड़ी शक्तियाँ थी, मंगोलिया, कजाकिस्तान ये बड़ी शक्तियों के रूप में उभर कर आए। लेकिन इनको एज अ कंट्री रिकग्निशन जो है वो इन्हीं शुरुआती इंपीरियलिस्टिक शक्तियों ने ही वो ट्रेंड सेट किया है, ठीक है। सो आप ये कह सकते हैं कि ये जो नेशन, कौन देश है कौन देश नहीं है, ये कौन डिसाइड करेगा, ये अल्टीमेटली यही इंपीरियलिस्टिक शक्तियां डिसाइड करेंगी। और उन्होंने जो ट्रेंड सेट किया है और उसके तहत जो प्रेजेंटली इंटरनेशनल ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस हैं, यूनाइटेड नेशंस जैसे, वो रिकग्नाइज करते हैं किसी एज अ, किसी को एज अ नेशन। तो एज अ नेशन कौन रिकग्नाइज करता है कौन रिकग्नाइज नहीं करता है, वहां तक हम पहुंचेंगे। मैंने बोला ना, प्रेजेंट डे के जो कंटेम्प्रेरी टाइम्स की जो पॉलिटिकल सिचुएशंस हैं, पॉलिटिकल समस्याएं हैं, उनकी सभी की जड़ मैं आपको इतिहास से निकाल कर दूंगा। तो यहां पर आज हम समझेंगे कि कौन नेशन होगा कौन नेशन नहीं होगा, ये कौन डिसाइड कर रहा है। ये वो यूरोपियन शक्तियां कमरे में बैठकर डिसाइड कर रही हैं, कॉन्फ्रेंस कर रही हैं वो आपस में बैठ के। यानी बेल्जियम आ गया, जर्मनी आ गया, France, Spain, Portugal, Denmark, Netherlands, ठीक है, उसके अलावा रशिया और लुथियानिया, पोलैंड, ये सब जो है वो इकट्ठा हो गए आपस में। इटली भी आ गया, ऑस्ट्रिया हंगरी भी आ गया, ओटोमन एम्पायर भी आ गया। ये सारे लोग आपस में बैठ गए और इन्होंने डिसाइड किया कि अफ्रीका में कौन देश है और कौन देश नहीं है, कितना रीजन देश है कितना नहीं है। और धीरे धीरे यही ग्लोबल शक्तियां जो हैं वो आगे डेवलप कैसे हुई और प्रेजेंट डे में कैसे ये पूरा खेल चल रहा है नेशन एक्सेप्टेंस का, कौन मतलब किसको एज अ कंट्री एक्सेप्ट किया जाएगा किसको नहीं किया जाएगा और किसके इंटरेस्ट में ये काम हो रहा है। तो हम धीरे धीरे ये सारी सेंस जनरेट करेंगे। खैर नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। सो इस तरह के लार्ज एम्पायर्स, और यहां पर पॉइंट मेरा ये था समझाने का कि politically the range from they range from large empires that united many ethnic groups to independent villages. यानी कि अफ्रीका एज अ कॉन्टिनेंट में वहां पर जो पॉलिटिकल सिनेरियो चल रहा था उस पॉलिटिकल सिनेरियो को पूरी तरह से पूरी तरह से उसको डिस्टर्ब करके यूरोपियन शक्तियों ने अपनी पॉलिटिकल अथॉरिटीज उन पर थोप दी। यानी पहले जो वहां के ट्राइब्स हुआ करते थे, किंगडम्स होते होंगे, किंगडम्स या वहां पर जितने भी एम्पायर्स होते हैं उनकी जो बाउंड्रीज हैं, उनकी जो नेचुरल बाउंड्रीज हैं जो बढ़ती घटती रहती थी, ठीक है। किंगडम्स में क्या होता है, एम्पायर्स में नेचुरल बाउंड्रीज बढ़ती घटती रहती है ना, और नेशंस में फिक्स कर दी जाती हैं क्योंकि बाकी सब नेशंस जो है वो एक्सेप्ट कर लेते हैं कि इसकी इतनी बाउंड्री। यही तो खेल चल रहा है ना यूरोप में, ठीक है। इस समय जब मैं बोलता हूँ ना इस समय, तो ये मत सोचिएगा कि कंटेम्पररी, कंटेम्पररी के बारे में अगर मैं अगर इशारा कर रहा हूँ तो मैं आपको बोल दूंगा कंटेम्पररी, ठीक है। अदरवाइज मेरे साथ उसी टाइम जोन में रहिए। सो वी आर प्रेजेंटली कहाँ पर है हम हम नाइनटीन सेंचुरी या 1850 के आसपास। खैर तो बहुत सारी ट्राइब्स हैं और इंडिविजुअल विलेजेस भी हैं जो अपने आप को एज ए इंडिपेंडेंट। सो देखिएगा, ये जो इंडिपेंडेंस, आज़ादी, गुलामी, कौन नेशन कौन नेशन नहीं, ये सारी जो आइडियोलॉजीज है ये यही इंपीरियलिस्टिक शक्तियों ने पैदा करी हैं। अदरवाइज आप जो है वो आज ये बात खड़े होकर बोल सकते हैं कि मैं किसी भी देश, राज्य, धर्म, जाति, मैं किसी, किसी को भी बिलोंग नहीं करता, मैं एज अ इंसान पैदा हुआ हूं और मेरे ऊपर किसी की भी अथॉरिटी नहीं है, और अगर कोई मेरे ऊपर अथॉरिटी क्लेम कर रहा है तो वो मेरी इंसानियत के खिलाफ कर रहा है। ठीक है, आप क्लियरली ये बात बोल सकते हैं। और ऐसा ही कुछ africa में था। africa के जो विलेजेस हैं उनको क्या मतलब कि कौन सी कंट्री और क्या जो है वो ग्लोबल ऑर्डर चल रहा है, उनको कोई मतलब नहीं, उनको अपना हंटिंग गैदरिंग करने से मतलब है। लेकिन यूरोपियन शक्तियों ने उन पर थोपा कि देखो ये होता है देश, और ये होता है देश का प्रधानमंत्री, ये होता है देश का राष्ट्रपति, ये होती है देश की सरकार, इसकी बात माननी होती है आपको, इनको टैक्स देना होता है आपको, आपको मजदूरी करनी होती है इनके लिए। ये धीरे धीरे इम्पोज किया गया उन पर। ठीक है, तो डेवलप करिए, ये समझ जो है वो धीरे धीरे डेवलप कीजिए। ठीक है, और ये जो मैंने आपको बोला ना, इसको बोलते हैं निहिलिज्म। निहिलिज्म मतलब आपकी लॉयल्टी किसी के लिए नहीं है। आपने एक दिन उठकर ये सवाल किया कि मैं क्यों मानूं कि मैं इस देश का नागरिक हूं, मैं क्यों मानूं कि मैं इस धर्म का व्यक्ति हूं, क्या मैं इन सब चीज़ों के साथ पैदा हुआ था? ठीक है, तो निहिलिज्म की अपनी एक अलग अप्रोच है। मैं आपको धीरे धीरे जो है वो पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज की समझ तक पहुंचाऊंगा आपको। निहिलिज्म की क्या जड़ है, ठीक है, निहिलिज्म और सोशलिज्म और कम्युनिज्म में आपस में क्या सिमिलैरिटीज हैं, क्या डिसिमिलैरिटीज हैं, हम पहुंचेंगे वहां तक। खैर, नेक्स्ट चीज देखिएगा, politically they range from large empires that united many ethnic groups to independent villages. The largest empire in West Asia at its peak had a population of about 10 million people. ठीक है, वेस्ट एशिया की लार्जेस्ट एम्पायर्स, अब अभी मैं आपको एक मैप दिखाऊंगा, उसमें आपको मैं वेस्ट एशिया के एम्पायर्स के नाम भी दिखाऊंगा, ठीक है, जुड़े रहिए। नेक्स्ट देखिएगा, although Europeans had established contacts with Africans as early as 1450s, they actually controlled very little land. In fact पूरे africa का केवल 10% लैंड ही यूरोपियंस ने कंट्रोल किया था, अपनी पॉलिटिकल अथॉरिटी के अंदर लाए थे, केवल 10% लैंड 1850 तक। लेकिन 1905 तक आते आते पूरे, यानी कि 1850 से 1900, यानी कि लगभग 50 साल के स्पैन में, या इस तरह मानिए 1870 से 1914 तक, ठीक है, africa का 90% लैंड जो है, लैंड जो है वो यूरोपियंस के कंट्रोल में था।
तो जो 400 सालों में नहीं हो सका वो 50 साल में अचानक से कैसे हो गया? जो 400 सालों में केवल वो 10% लैंड एक्वायर कर सके, 50 साल में अचानक से 90% लैंड कैसे एक्वायर कर लिया उन्होंने? उसका सबसे पहला कारण तो मैंने आपको बता दिया है कि जो ट्रॉपिकल मेनलैंड अफ्रीका की जो बीमारियां थी वो यूरोपियंस को एंटर नहीं करने दे रही थी, और नाइनटीन सेंचुरी की शुरुआत में ऐसी कुछ दवाइयों का इन्वेंशन हो गया था, जिसमें से एक एग्जांपल दिया मैंने आपको क्विनाइन, जिसने मलेरिया से, मलेरिया से लड़ने का एक जो है वो प्रॉपर सॉल्यूशन प्रोवाइड किया यूरोपियंस को। और कई सारे जो है वो टेक्नोलॉजिकल ट्रांसपोर्टेशन और हथियार डेवलप हो गए, जिससे उन्होंने धीरे-धीरे african क्लैंस को कमजोर किया और उनको जीतते चले गए। ठीक है, सो 1850 के बाद 1914 से पहले पहले लगभग 90% लैंड पर कंट्रोल था अफ्रीका के, किसका? यूरोपियंस का। देखिएगा, the main reason appear for the same. अब वो मेन रीजन क्या है देखते हैं। Europeans travel into the interior on a large scale basis was virtually impossible. क्यों? Europeans could not navigate African rivers that had so many rapids and contracts and drastically changing flows. देखिए, यूरोपियंस यूरोप में खासकर ब्रिटेन जो है वो ब्रिटेन में नेविगेट करते थे, जब तक रेलवेज बड़े लेवल पर एस्टेब्लिश नहीं हुआ था तब तक वो नदियों के रास्ते नेविगेट करते थे। यही चीज जब उन्होंने अफ्रीका में करने की कोशिश करी तो अफ्रीका की नदियां जो हैं वो उथली हैं, यानी गहरी नहीं है, लेकिन बहाव तेज है, तो रैपिड्स होते हैं उसमें, चट्टाने होती हैं, यानी कि आप बड़ी बोट्स, रिवर बोट्स जो है वो वहां पर नहीं चला सकते अच्छे, अच्छे से, अच्छे तरीके से। ठीक है, सो एक तो ये कारण है। Next, until the introduction of steam powered river boats, Europeans would not be able to conduct major expeditions into the interior of Africa. Steam powered boat आने से पहले अफ्रीका में बड़े एक्सपीडिशंस वो नहीं कर सकते थे। तो आप कहेंगे वो जमीनी मार्ग से क्यों नहीं चले गए? अगर अफ्रीका का नाम आप जानते हैं तो आप भली भांति समझते होंगे अफ्रीका में जंगली जानवर बहुत हैं। तो जमीनी मार्ग से चालीस हजार लोगों, जमीन चालीस हजार छोड़िए, जमीनी मार्ग से अगर आपको दो हजार लोगों को भी ले जाना है तो जमीनों में बीमारी फैलने के ज़्यादा चांसेस हैं, जमीनी मार्ग पे दूसरी ट्राइब से कॉन्फ्लिक्ट होने के ज़्यादा चांसेस हैं, जमीनी मार्ग पे जंगली जानवरों से कॉन्फ्लिक्ट होने के ज़्यादा चांसेस हैं। तो हज़ार सैनिक आप लेके जाएंगे, उनको मेंटेन करना आपके लिए महंगा पड़ेगा, इसलिए रिवर ट्रेवल सस्ता पड़ता है। और रिवर ट्रेवल इसलिए नहीं कर पा रहे थे क्योंकि नदी जो है वो उथली थी और बहाव बहुत तेज था। ठीक है, now large network of African conducted trade. These trade networks kept Europeans away from controlling the sources of trade items such as gold and ivory. अब देखिए 1450 से लेकर 1850 तक क्यों अफ्रीकन्स, क्यों अफ्रीकन्स के ट्रेड मार्केट पर या ट्रेड रूट्स पर यूरोपियंस का कंट्रोल नहीं आ सका? उसका एक कारण यह है कि जो african, जो पुरानी ट्राइब्स, african जो चीफ्स, african जो किंग्स, वहां के जो शाह थे, उन्होंने जो सारा का सारा ट्रेड राउट है वो बहुत केयरफुली जो है वो अपने कंट्रोल में रखा हुआ था।
और 1450 से लेकर 1850 तक मेनलैंड यूरोप, मेनलैंड अफ्रीका में तो आ ही नहीं सकते थे यूरोपियंस, लेकिन ट्रेड रूट को भी कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे क्योंकि जो african शासक हैं, क्योंकि ट्रेड रूट उनके कंट्रोल में है। देखिए दोनों चीजें, यूरोपियंस मेनलैंड अफ्रीका में नहीं एंटर कर पा रहे इसलिए वो ट्रेड रूट कंट्रोल नहीं कर पा रहे, यूरोपियंस ट्रेड रूट कंट्रोल नहीं कर पा रहे इसलिए भी वो मेनलैंड अफ्रीका में एंटर नहीं कर पा रहे। और अफ्रीका के पर्सपेक्टिव से यही सेम बात बोलते हैं कि जो african ट्रेडर्स हैं उन्होंने african ट्रेड रूट को अपने कंट्रोल में करा हुआ है, इसलिए वो सशक्त है, उनकी इकॉनमी स्ट्रांग है। इसीलिए वो अगर मान लीजिए फ्रेंच एंटर करने की कोशिश कर रहे हैं तो पुर्तगालियों से हथियार खरीद लेंगे, अगर पुर्तगाली एंटर करने की कोशिश कर रहे हैं तो ब्रिटिश से हथियार खरीद लेंगे। ठीक है, तो उनके पास हथियार आ जा रहे हैं और यूरोपियंस की एक लिमिटेशन है, फोर्टीन फिफ्टीज के बाद वो कुछ हद तक अंदर नहीं जा सकते यूरो अफ्रीका के, इसीलिए जो african मेनलैंड अफ्रीका की जो ट्रेड है वहां से यूरोपियन लाभ नहीं उठा पा रहे। और देखिएगा यूरोपियंस जो हैं वो पक्के बिजनेसमैन थे, उनको पता था बहुत भली भांति कि अगर किसी भी मार्केट में खेलना है तो जो भी रॉ मटेरियल है उसके सोर्स पर जाओ, उसके सोर्स को कॉलोनाइज करो और वहां से उठाओ कच्चा माल, और वो भी टैक्स फ्री, ड्यूटी फ्री कच्चा माल उठाओ और स्लेव से काम कराओ, है ना, कम से कम इन्वेस्टमेंट। ठीक है, स्लेव से काम करवाएंगे, टैक्स में अगर आप लेंगे कच्चा माल तो कम से कम इन्वेस्टमेंट है ना। लेकिन अगर वो मेनलैंड यूरोप में, मेनलैंड अफ्रीका में अगर वो एंटर ही नहीं कर पा रहे हैं और अगर वो ट्रेड जितने भी, चाहे वो गोल्ड हो, आइवरी हो, डायमंड हो, क्रूड ऑयल हो, अगर उसके सोर्स तक ही नहीं पहुंच पाए तो कॉलोनाइज करना उनके लिए मुश्किल रहेगा। नेक्स्ट चीज देखिएगा, east trade networks were specialised. The, अब देखिए एग्जाम्पल देखते हैं african ट्राइब्स की। So Chokwe for example devoted themselves to collecting ivory and beeswax in Angola highlands. Now Angola, अगर आप अफ्रीका का मैप देखेंगे तो वेस्टर्न african कोस्ट लाइन के साथ लगता हुआ एक देश है एंगोला, ठीक है। और एंगोला के रीजन में रहने वाली जो चौकवे ट्राइब है वो हाथी दांत इकट्ठा करना और बीज वैक्स इकट्ठा करना उनका काम था। और ये हाथ, और जो देखिए ट्रेड किस तरह हो रहा था, ये जो ट्राइब्स है ना, जो यूरोपियंस है वो अफ्रीका में अंदर नहीं एंटर कर सकती, तो जो ट्राइब्स हैं ये तो मेनलैंड अफ्रीका में घूम घूम के सोना, चांदी, आइवरी, आइवरी होता है हाथी दांत, हाथी दांत, गैंडे का सींग, ये सारी चीजें इकट्ठा करके कोस्ट लाइन में ले आते थे। कोस्ट जो पोस्ट है, कोस्टल जो पोस्ट है वहां तक ले आते थे और फिर यूरोपियंस वहां से उनसे खरीद लेते थे, ठीक है। लेकिन यूरोपियंस को ये पैटर्न पसंद नहीं आता ना, मैंने आपको समझाया, उनको खरीदना पसंद नहीं आता, वो चाहते हैं छीन लें हम, वो चाहते हैं कि ड्यूटी फ्री मिले हमें, वो चाहते हैं कि और वहां के नेटिव्स ही निकाल कर दें एज अ लेबर और स्लेव काम करते हुए, हर तरीके का फायदा चाहिए उन्हें, ठीक है। Next example, others such as Yao, Yao carried their goods to merchant on the coast. अब याओ आपको दिखेंगे जो प्रेजेंटली घाना वाला जो रीजन है, ठीक है, यानी जो वेस्टर्न अफ्रीका, अ, वाला जो रीजन है वहां पर आपको ये ट्राइब नजर आएंगी। और ये जो याओ।
uh, carried their goods to merchants on the coast. Powerful African armies were able to keep the Europeans out of most of Africa for 400 years. ये जितनी भी important trading post line, uh, trading post थी ना अफ्रीका की, या जहां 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 पर यूरोपियंस को पता था कि इधर से सोना मिल रहा है, आइवरी मिल रही है, क्रूड ऑयल मिल रहा है, इधर से जो है वो बीज वैक्स मिल रहा है, या अन्य जितना जो भी रिसोर्सेज मिल रहे हैं, कॉफ़ी बीन्स वगैरह मिल रही हैं, वहां पर अब देखिए ट्रेड है तो इकॉनमी होगी, इकॉनमी स्ट्रांग होगी तो किसी ना किसी तरह का पॉलिटिकल, किसी ना किसी तरह की पॉलिटिकल शक्ति वहां पर मौजूद होगी। तो फोर्टीन फिफ्टीज़ के आसपास जहां जहां पर जो भी इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग पॉइंट्स थे अफ्रीका में, वहां पर नेटिव अफ्रीकन जो है वो पॉलिटिकल शक्तियां मौजूद थी, और उन्होंने 1450 से लेकर 1850 तक यूरोपियंस को एंटर करने ही नहीं दिया अफ्रीकन मेनलैंड में, और कई सारे कारण हैं उसके लिए। नेक्स्ट देखिएगा, As late as 1880s, European controlled only 10% of country's land, mainly on the coast. 1880 तक, 1850 तो मैं इसलिए बोल रहा हूं ताकि आपको समझने में आसानी हो, लेकिन 1880 तक केवल 10% लैंड ही कंट्रोल कर सके यूरोपियंस, किसका? अफ्रीका का। ठीक है, अब इस मैप में देखिए, ये वो मैप है जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था कि जो ट्राइब्स हैं अफ्रीका की कहां कहां पर सेटल्ड हैं। देखिए अफ्रीकन ट्राइब्स मुख्यतः कहां कहां पर सेटल्ड हैं, और जहां जहां पर अफ्रीकन ट्राइब्स सेटल्ड होंगी वहीं पर ही आपको इंपॉर्टेंट जो है वो पॉलिटिकल, पॉलिटिकल सेंटर भी मिलेंगे, ट्रेडिंग सेंटर भी मिलेंगे। ठीक है, so this is the West African point. ठीक है, ये जो वेस्ट अफ्रीकन पॉइंट है इसमें देखिए अफ्रीका में दो रीजन ऐसे हैं जहां पर सबसे ज्यादा जो है वो एम्पायर्स, किंगडम्स, डायनेस्टीज वगैरह रही हैं। दो रीजन कौन-कौन से? पहला तो जो मेडिटरेनियन से लेकर रेड सी तक लगने वाला जो पूरा रीजन है, क्योंकि जो मेडिटरेनियन वाला रीजन है तो रोमन, रोमन एम्पायर के अंडर था ही, और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है? प्रॉक्सिमिटी टू यूरोप। ठीक है, मेडिटरेनियन सी ट्रेड इसकी इंपॉर्टेंस है, इसीलिए यहां पर बस्तियां अवेलेबल है। उसके अलावा इजिप्ट वाला रीजन, नाइल रिवर के आसपास उपजाऊ भूमि, बस्तियां अवेलेबल, प्लस रेड सी। ठीक है, भारत साउथ ईस्ट एशिया से आने वाला जो हिंद महासागर और फिर अरब सागर के रास्ते जो रेड सी के रास्ते एंटर करता है कहां पर? मेडिटरेनियन में जो पूरा ट्रेड एंटर करता है। सो दैट मीन्स यहां पर भी पूरा का पूरा जो है वो आपको अवेलेबल है पॉलिटिकल सेंटर्स। और अलग-अलग किंगडम्स रही हैं, कई खिलाफत भी रही हैं। ठीक है, जैसे आपको यहाँ पर उमायद खिलाफत नजर आ जाएगी, फातिमिद खिलाफत नजर आ जाएगी, ठीक है, अब्बासिद डायनेस्टी नजर आ जाएगी आपको, एक्मेनिड एम्पायर नजर आ जाएगा, रोमन एम्पायर का हिस्सा है वहां पर, ग्रीक एम्पायर का हिस्सा है वहां पर। सो इन नॉर्दर्न अमेरिका, नॉर्दर्न अफ्रीका की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है, और रेड सी के आसपास, ठीक है, द हॉर्न, ये जो हॉर्न है किसका? अफ्रीका का, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल जो है वो प्ले करता है।
सो एक तो नॉर्दर्न african जो रीजन है प्लस नॉर्थ ईस्टर्न african जो रीजन है जो कि रेड सी से लगता है, यहाँ पर हमें बहुत सारे मतलब प्रायर टू कॉलोनाइजेशन यहाँ पर कई सारे किंगडम्स नजर आते हैं। सो दैट मीन्स यहाँ पर ट्रेड, अब देखिए रिसोर्सेज कहाँ पर हैं, मैं आपको africa के रिसोर्सेज बताता हूँ। तो ये जो आपको वेस्ट africa दिख रहा है ना, यहाँ पर है रिसोर्सेज, इधर है सोना, इधर जो है वो किंगडम्स भी रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखिए बहुत सारी आपको सोनघाई, घाना का एम्पायर, वोलोफ, माली, उसके अलावा एकन, फुलानी, ये बहुत सारे, हुंसा, ये बहुत सारे एम्पायर आपको नजर आएंगे यहाँ पे। एम्पायर ऑफ कैनम, ये, ये जो वेस्टर्न africa वाले जो एम्पायर है ना, इनका जो है वो ट्रेड जुड़ा हुआ था किससे? इनका ट्रेड जुड़ा हुआ था नॉर्थ ईस्टर्न african पोस्ट से, पॉलिटिकल ये जो पोस्ट है। और नॉर्थ अफ्री-, नॉर्थ ईस्टर्न african पॉलिटिकल पोस्ट जो है ये फर्दर मेडिटरेनियन के रास्ते जुड़े थे यूरोप से, और जमीनी मार्ग से जुड़े थे अरब से, अरेबिया से, ठीक है। या यहां से जो है वो भारत के साथ भी ट्रेड होता था। सो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट है वेस्ट africa से ईस्ट africa का, बहुत इंपॉर्टेंट, वेस्ट africa से ईस्ट africa के ट्रेड रूट। और यहां पर वेस्ट africa में सबसे ज्यादा जो है वो हमें पॉपुलेशन और किंगडम्स अवेलेबल है आज भी। अब आते हैं सेंट्रल africa और नीचे पेनिनसुला की तरफ बढ़े तो यहां पर आपको कॉन्गो किंगडम नजर आ रही है, जिसकी मैंने आपको चौकवे ट्राइब बताई ही थी, ठीक है। उसके अलावा नीचे दक्षिण में देखिएगा जिम्बाब्वे का एम्पायर है। So these are the, these were the, मतलब ये पॉलिटिकल हॉटस्पॉट्स हैं जहां पर शुरुआती एम्पायर्स और ट्राइब्स जो है वो africa में रही थी, ठीक है। लेकिन अब बात करते हैं 1880 की, क्योंकि हम कंसर्न्ड हैं 1880 से। अब देखिए 1880 का मैप देखिए, ये इस मैप में आप क्लियरली देख पा, देख सकते हैं कि जो कोस्टल रीजन है केवल वहीं पर ही यूरोपियन शक्तियों ने अपने ट्रेडिंग पोस्ट या पॉलिटिकल जो है पॉलिटिकल एक्विजिशंस जो हैं वो उनकी केवल कोस्टल रीजन में है। तो बिल्कुल दक्षिण में आइए, केप कॉलोनी ब्रिटेन की, ठीक है। उसके अलावा यहां पर नताल, ट्रांसवाल, ये सब जो है वो कहां पर है, दक्षिण में। उसके अलावा अगर आप वेस्ट की तरफ मूव करते हैं तो जो अंगोला वाला रीजन है ये पोर्टुगल के कंट्रोल में। देखिए क्लियरली यहां पर लिखा हुआ है अंगोला और नीचे कंट्री का नाम, यूरोपियन कंट्री का नाम लिखा हुआ है, ठीक है। तो अंगोला के साथ पोर्टुगल, उससे ऊपर बढ़ेंगे वेस्ट साइड में, ठीक है। वेस्ट साइड में देख रहे हैं हम, अंगोला दिख रहा है आपको, अंगोला से अंगोला के नीचे लिखा है पोर्टुगल, तो अंगोला पोर्टुगल के कंट्रोल में 1880 में। उसके नीचे, उसके ऊपर देखेंगे कॉन्गो, कॉन्गो फ्रांस के कंट्रोल में, ठीक है। सो और ऊपर जाओगे जो वेस्टर्न african, ये जो मैंने बताया ना छोटे छोटे पोस्ट हैं यहाँ पर बहुत सारे नजर आ रहे हैं आपको। इसमें देखिए कुछ फ्रांस के पास, कुछ पुर्तगाल के पास, कुछ ब्रिटेन के पास, यानी कि जो चार मुख्य 1880 तक जो चार मुख्य वेस्टर्न यूरोपियन इंपीरियलिस्टिक शक्तियां हैं, मैक्सिमम कॉलोनीज हमें अफ्रीका की, अफ्रीका में उन्हीं की नजर आ रही हैं, और वो सब कॉलोनीज जो है वो अफ्रीका के कोस्ट लाइन में है, मेनलैंड अफ्रीका में नहीं है। ठीक है, ऊपर बढ़ेंगे आप तो आप देखेंगे ऊपर मोरक्को, मोरक्को के साइड में अल-, अल्जीरिया जो है वो फ्रांस ने, ठीक है, उसके अलावा ऑटोमन एम्पायर ने, इजिप्ट पूरा ऑटोमन एम्पायर ने अपने कंट्रोल में किया हुआ है। मेडागास्कर का रीजन आप देखेंगे, मेडागास्कर के साइड में फ्रांस ने कंट्रोल किया है। ठीक है, तो इस मैप में आप क्लियरली देख सकते हैं जो कोस्टल लाइन है, मैंने बोला ना 1880 तक केवल 10% रीजन ही अफ्रीका मेनलैंड का या african कॉन्टिनेंट का केवल 10% रीजन ही यूरोपियंस के कंट्रोल में था। और यूरोपियंस में भी कौन? वेस्टर्न यूरोपियन इंपीरियलिस्टिक शक्तियां कौन कौन सी? ब्रिटेन, फ्रांस, स्पेन और पुर्तगाल, और वो भी कहां पर? केवल कोस्ट लाइन में। लेकिन 1880 के बाद ऐसा क्या हुआ कि 1914 तक आते आते, यानी विश्व युद्ध से, विश्व युद्ध के समय तक लगभग 90% जो है वो अफ्रीका के पूरे रीजन को कॉलोनाइज कर लिया गया। तो आइए बढ़ते हैं, अब समझते हैं कि किस तरह कॉलोनाइज किया गया अफ्रीका को। लेकिन सबसे पहले स्लेव ट्रेड के बारे में समझते हैं थोड़ा। तो आई होप ये मैप आपको ठीक से समझ आया होगा। ठीक है, इस मैप की आप, मैं साइड हो जाता हूं, आप इस मैप का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अदरवाइज अगर आप सर्च करेंगे 1880 का अफ्रीका तो ये मैप आपको गूगल पे मिल जाएगा। डाउनलोड कर लीजिएगा और देखिएगा, ध्यान से जूम करके देखिएगा, आपको बहुत क्लियरली नजर आएंगी सब चीजें। नाउ अब बात करते हैं स्लेव ट्रेडिंग की। अफ्रीका की बात करें और हम स्लेव ट्रेडिंग को इंक्लूड ना करें, ऐसा नहीं हो सकता। ठीक है, सो पहला पॉइंट देखिएगा स्लेव ट्रेड में। सो स्लेव ट्रेड के बारे में ना मैंने आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है पहले, इसलिए मैं ज्यादा नहीं जाऊंगा स्लेव ट्रेड में अंदर। ठीक है, मैंने स्लेव ट्रेड को आपको काफी अच्छे से एक्सप्लेन किया है। यू अगर आप लोगों ने मेरे सेशंस थॉरली फॉलो किए हैं तो आप डेफिनेटली स्लेव ट्रेड के बारे में काफी कुछ जानते हैं। ठीक है, पहला पॉइंट देखिएगा, The European penetration of Africa from the late 15th century onwards was confirmed for a long time, mainly to certain coastal areas. ये हम जानते हैं अच्छे से, ठीक है। However, even these limited contacts led to the most tragic and disastrous consequences of the people of Africa. One of the first result of these contacts was the purchase and sale of people, the slave trade. तो मैंने आपको बताया ना, 1450 में पहली बार कॉलोनाइजेशन हुआ, 1880 तक केवल दस परसेंट, दस, दस परसेंट ही african लैंड को कॉलोनाइज कर सकी यूरोपियन शक्तियां, जो कि सब सारा का सारा जो है वो कोस्टल लाइन में अवेलेबल था। ठीक है, लेकिन ये जो थोड़ा सा हिस्सा ही africa कॉलोनाइज, africa का कॉलोनाइज किया है यूरोपियंस ने, इस थोड़े से हिस्से से ही africa पर इतनी बड़ी जो है वो africa की पॉपुलेशन पर इतनी बड़ी समस्या उन्होंने खड़ी कर दी थी। उसमें से सबसे बड़ी समस्या है स्लेव ट्रेड। ठीक है, सो जैसा कि मैंने आपको बताया ना, जो पुर्तगाली हैं, स्पेनियार्ड्स हैं, ठीक है, जो हिस्पैनिक लोग हैं, इन्होंने जब नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को कॉलोनाइज करा, ये इनका जब नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका, सेंट्रल अमेरिका के नेटिव्स, नेटिव इंडियंस, इनकन्स और एस्टिक लोगों से जब इनका डायरेक्ट कांटेक्ट हुआ, तो यूरोप से जो ये बीमारियाँ ले गए थे, 90% पॉपुलेशन नेटिव अमेरिकन्स की खत्म हो गई। केवल 10% नेटिव अमेरिकन बचे जिनको उन्होंने एनस्लेव कर लिया। लेकिन अब इतने बड़े कॉन्टिनेंट नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को अगर पूरी तरह से रूल करना है इन हिस्पैनिक और फ्रेंच और इंग्लिश स्पीकिंग लोगों को, तो वहाँ पर जो है वो उन्हें काम कराने के लिए क्या चाहिए? मजदूर। अब वो मजदूर कहाँ से लाएँगे? वो यूरोप से तो ले जा नहीं सकते क्योंकि यूरोप में ऑलरेडी कमी है मजदूरों की। तो वो मजदूर उन्होंने खरीदने शुरू किए कहाँ से? africa से। africa से क्यों खरीदने शुरू किए मजदूर? क्योंकि जो african जो कोस्ट लाइन है वहाँ पर जो म-, क्योंकि देखिए african कोस्ट लाइन यानी कि ट्रेडिंग पोर्ट, और ट्रेडिंग पोर्ट यानी स्ट्रांग, यानी कि स्ट्रांग इकोनॉमी, स्ट्रांग इकोनॉमी यानी कि स्ट्रांग पॉलिटिकल शक्ति। तो जो कोस्ट लाइन में जो पॉलिटिकल शक्तियाँ थी, जो भी ट्राइब्स थे, चाहे वो किंगडम्स हों, चाहे वो एम्पायर हो, चाहे वो विलेजेस हों, वो स्ट्रांग रहे होंगे as compare to mainland Africa के। सो, जो कोस्टल african जो ट्राइब्स रही होंगी उनको मेनलैंड african जो ट्राइब्स हैं उनके साथ कांस्टेंट झगड़े में रहते होंगे, क्योंकि सबको अच्छी इकोनॉमी बनानी है तो सबको कोस्टल लाइन चाहिए ही। तो african ट्राइब्स भी जो है वो लगातार कॉन्फ्लिक्ट में रहती होंगी, ठीक है, ये बात मानी जा सकती है और रहती भी थी, ठीक है, स्पेकुलेशन नहीं है, दिस इज अ फैक्ट। अब आते हैं सीन में यूरोपियंस। तो यूरोपियन आए, यूरोपियन ने कहा कि क्या हो रहा है आपके यहाँ? वो कह रहे हैं जी हम लड़ रहे हैं आपस में। यूरोपियन ने कहा जूलोज को कि ये लो तुम लो बंदूकें, ठीक है। पुर्तगालियों ने जो african ट्राइब्स हैं उनको बंदूकें दे दी। सो african लीडर्स ने पूछा कि बदले में तुम्हें क्या चाहिए? पुर्तगालियों ने कहा कि तुम्हारे लिए हम एक बहुत बढ़िया डील लेकर आए हैं, तुम हथियार भी लो, तुम अपने दुश्मन ट्राइब्स को हराओ भी, और उनके जो जिनको तुम हराओगे ना उनको तुम कैदी बनाओ और हमें बेच दो, ठीक है, तो हम तुम्हें हथियार भी देंगे, प्लस तुम्हारे ही दुश्मनों को तुम्हारे इस भूमि से ले जाने के हम तुम्हें पैसे भी देंगे। तो जो नेटिव african ट्राइब्स है उनको लगा इससे अच्छी तो डील ही नहीं हो सकती, हथियार भी मिल रहे हैं हमें, हमें ज्योग्राफिकल एरिया भी मिल रहा है, हमारे दुश्मन भी हट जा रहे हैं, ठीक है, तो विन विन सिचुएशन, मतलब उनके लिए काफ़ी अच्छी डील लगी उन्हें। लेकिन उन्हें ये नहीं समझ आया कि ये जो स्लेव ट्रेड है जो आज उन्होंने अपने अन्य साथियों के साथ किया है african, वो कल को उन्हीं के साथ करेंगे यूरोपियंस। तो जो शुरुआती जो कोस्टल लाइन में जो स्ट्रांग थी जो ट्राइब्स, जो किंगडम्स, जो एम्पायर स्ट्रांग थे, उन्होंने मेनलैंड africa से पकड़ पकड़ कर जितने भी पकड़ पकड़ कर जो भी मतलब उनको मिले, क्या बोलते हैं उन्हें, स्लेव्स, राइट, उन स्लेव्स को कोस्टल लाइन में यूरोपियंस को बेचना शुरू कर दिया और यूरोपियंस ने उनको स्लेव शिप में भरना शुरू कर दिया और स्लेव शिप्स में उनको भेड़ बकरियों की तरह जो है वो जो हल होता है शिप का, ठीक है, शिप का जो हल होता है यानी जो शिप के अंदर का हिस्सा होता है, वहाँ पर सैकड़ों के हिसाब से भर देते थे। अनहाइजीनिक कंडीशंस होती थी, ठीक है, एटलांटिक ट्रैवल करना होता था उन्हें पूरा, इतना मॉइस्टी ह्यूमिड जो है वो एटमॉस्फेयर में रहना होता था। सो मान लीजिए एक कमरे में एक छोटा जिस, जिस भी आप कमरे में बैठे हो, ठीक है, मान लीजिए इसमें पचास साठ सौ आदमी है, ठीक है, आदमी औरत बच्चे हैं, और इसी छोटे से रीजन में आपको जो है वो अगले दो तीन महीने बिताने हैं और सब कुछ आपको इसी में ही करना है, समझ रहे हैं, सब कुछ आपको खाना पीना हर कुछ जो है वो इसी में करना है। सो दो तीन महीने तक सोच के देखिए कि उस रीज-, उस छोटे से बैर-, बैरक में कितनी ज़्यादा बीमारियाँ फैल जाएँगी। तो जितने स्लेव्स अफ्रीका से खरीदे जाते थे उसका केवल आधा ही बचता था जो अमेरिका पहुँचता था या यूरोप पहुँचता था, ठीक है। आधे स्लेव, आधे या आधे से ज़्यादा स्लेव तो रास्ते में ही मर जाते थे अनहाइजीनिक कंडीशंस की वजह से, बीमारियाँ फैल जाने की वजह से, ठीक है। तो एक तो ये बहुत बड़ी समस्या है, प्लस स्लेवरी इटसेल्फ एक बहुत बड़ी समस्या थी अफ्रीकन्स के लिए। तो african ट्राइबल लोग, उनको अमेरिका ले जाया गया, अमेरिका उनको जो है वो मतलब चाबुक के, हथियारों के, तलवारों के जोर पे उनको जो है वो मजदूरी उनसे करवाई गई मरते दम तक, और उनको प्रॉपर्टी की तरह ट्रीट किया गया। मार दिया तो कोई मतलब अगर आपने किसी अपने स्लेव को मार दिया तो आपके ऊपर कोई क्लेम नहीं है। प्लस इनफैक्ट अगर आपका स्लेव भाग जाता है और अगर कोई और व्यक्ति उसको पकड़कर वापस सरकार के पास ले आता है तो सरकार उसको रिवॉर्ड करती है, जिसको अमेरिका में बाउंटी हंटिंग कहा गया, ठीक है। और यूरोप में जो है वो, यूरोप में, अफ्रीका में हर जगह ये प्रचलन में रहा, ठीक है। तो स्लेव ट्रेडिंग एक बहुत बड़ी समस्या थी और आज जब हम इतिहास की तरफ मुड़कर देखते हैं तो स्लेव ट्रेडिंग को ही पाते हैं हम कि स्लेव ट्रेडिंग जो है वो एक बहुत बड़ा धब्बा है इंसानियत के ऊपर, आप कह सकते हैं, ठीक है। नाउ ये जो चीज़ें मैंने आपको समझाई इन्हीं को पॉइंट्स में देखते हैं। वैसे स्लेव ट्रेडिंग पे हम ऑलरेडी काफ़ी बातें कर चुके हैं, ठीक है। Now, Spanish rule in Americas had resulted in large scale extermination of original inhabitants of the Americas. मैंने आपको बताया नब्बे परसेंट लोग मर गए बीमारियों से। The Portuguese had established the slave market in Lisbon. Now, Lisbon is the capital of Portugal. ठीक है, अब लिस्बन में पुर्तगालियों ने सबसे पहले जो है वो कॉलोनाइज किया अफ्रीका को, तो पुर्तगाली सबसे पहले वहाँ से स्लेव लेकर आए और उन्होंने अपनी कैपिटल में स्लेव मार्केट लगा दिया।
And Spaniards bought slaves from there and took them to their colonies in Americas to work there. ठीक है, स्पेनियार्ड्स यानी स्पेन के लोगों ने लिस्बन से जो है वो खरीदे और वो कैरेबियन में ले आए, अमेरिकाज में ले आए, उनसे क्या कराने के लिए, मजदूरी। Now African villages were rapid, sorry not rapid but raided by slave traders and people were captured and handed over to European traders. Earlier the Arabs had dominated the slave trade. Now मैंने आपको बताया ना, जो विलेजेस हैं, जो कोस्टल रीजन में रहने वाले जो african ट्राइब्स हों या विलेजेस हों या किंगडम्स हों, जो भी हैं, वो स्ट्रांग थे। उन्होंने जो इंटीरियर में रहने वाले जो अफ्रीकन थे उनको आसानी से हरा दिया। हथियार थे उनके पास, उनको पुर्तगालियों ने हथियार दिए, बंदूकें दी, मस्केट्स वगैरह दी, उनसे आसानी से उन्होंने सब्जुगेट कर लिया और उनको गुलाम बनाकर यूरोपियंस को बेच दिया। लेकिन अब आप कहेंगे कि जो स्लेव ट्रेडिंग है ये नया तो है नहीं, स्लेव ट्रेडिंग तो बहुत समय से चल रही है, क्योंकि हमने मेमलुक्स के बारे में पढ़ा है, मैंने आपको बताया था ना पूरी स्लेव डायनेस्टी, हम जब इंडिया का मेडाइवल हिस्ट्री पढ़ते हैं तो उसमें स्लेव डायनेस्टी के बारे में पढ़ते हैं हम, and the very word slave means Ghulam, right. तो जो अरब हैं, तो जो इस्लाम में स्लेव ट्रेडिंग जो है वो बहुत पहले से चल रही थी, ठीक है। लेकिन here is the difference, जो क्रिश्चियनिटी, जो क्रिश्चियंस लोगों ने जो स्लेव बनाए ना, और खास तौर पर जो कॉलोनिस्ट ने जो स्लेव्स बनाए, उन स्लेव्स को उन्होंने जानवरों से भी बुरा व्यवहार किया उनके साथ, उनका सोशल स्टेटस कुछ भी नहीं था। लेकिन जो इस्लामिक जो स्लेव्स हुआ करते थे, दे रोज टू नवाबशिप इनफैक्ट, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक जो है वो सुल्तान बने, और कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम थे किसके? मोहम्मद गौरी के। इल्तुतमिश सुल्तान बने, इल्तुतमिश गुलाम थे किसके? कुतुबुद्दीन ऐबक के। सो जो मेमलुक हमने पूरी डायनेस्टी पढ़ी है, Mamluk is the Farsi word for और अरेबियन वर्ड फॉर गुलाम, राइट। वैसे ये फ्रेंच से निकला है, फ्रेंच में पढ़ते हैं मीमलुक, और उससे मैमलुक जो है ये फारसी में कन्वर्ट हुआ और फिर धीरे धीरे भारत में भी इस्तेमाल किया गया इसे। सो मेमलुक का मतलब होता है गुलाम। तो अफ्रीका से गुलाम जो है वो अरेबियंस खरीदते थे, इस्लामिक खरीदते थे, उनको इस्लाम में कन्वर्ट करते थे। इसीलिए इस्लाम जो है वो अफ्रीका में भी बड़े लेवल पर फैला है। पढ़ाऊंगा इस्लाम जब पढ़ाऊंगा आपको, मेमलुक्स के बारे में पढ़ाऊंगा, सफाविद्स के बारे में, सारी चीज़ें आपको पढ़ाऊंगा मैं, ठीक है। लेकिन पॉइंट ये है कि Arabs also, Arabs also traded slaves, लेकिन जो अरब्स ने स्लेव्स क्रिएट करे वो स्लेव्स को जो है वो हर तरीके का सोशल स्टेटस था उनका। अगर कोई अच्छा स्किलफुल स्लेव है तो वो जनरल इनफैक्ट शाह के लेवल तक भी उन्होंने राइज किया है, वो खुद जो है वो सुल्तान के लेवल तक पहुंचे हैं। लेकिन दूसरी साइड जो कॉलोनिस्ट जो स्लेव बनाते थे उनका जानवरों से भी बुरा हाल वो रखते थे, ठीक है। सो रेशियल सुपीरियॉरिटी जो है वो प्ले नहीं कर रही थी अरब के केसेस में। उनका यह था कि अगर आपने इस्लाम ज्वाइन कर लिया तो अब आप, आप जो है वो हमारे भाई, अब आप बराबर हो, ठीक है। आपने इस्लाम ज्वाइन कर लिया, बाकी सारी चीज़ खत्म, चमड़ी का रंग जो है वो कोई मायने नहीं रखता, बस धर्म मायने रखता है। लेकिन जो यूरोपियन कॉलोनिस्ट हैं उन्होंने इन अफ्रीकन्स को क्रिश्चियनिटी में तो कन्वर्ट किया ही, लेकिन सोशल स्टेटस प्रोवाइड नहीं किया। अरेबियंस ने इस्लाम में कन्वर्ट किया अफ्रीकन्स को, लेकिन उन्हें सोशल स्टेटस भी दिया, क्योंकि अगर तुमने इस्लाम कबूल कर लिया तो अब तुम बराबर हो। ठीक है, खैर, लेकिन हर जगह वो लागू नहीं हुआ, लेकिन हमें एग्जाम्पल्स दिखते हैं। जैसे मैंने आपको बताया ना, कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम से शाह तक पहुंचा। ठीक है, उसके अलावा अलाउद्दीन खिलजी का जो राइट हैंड था वो भी स्लेव था, मुझे उसका नाम बताएंगे आप। ठीक है, हजार दिनारी का नाम क्या है कमेंट में बताइएगा। नाउ नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, African villages were raided by slave traders and people were captured and handed over to European traders. Earlier, the Arabs had dominated the slave trade. Subsequently, some African chiefs took part in the slave trade by trading slaves in exchange for firearms which European traders sold them. तो ये मैंने आपको बताया ही। The Europeans themselves also raided the villages and slaved the people who were then transported. When the demand for slaves in America increased, they sent directly from Africa by the traders. Up to the up, up to about middle of 19th century, this trade continued. Millions of Africans were uprooted from their homes and many were killed while resisting the raid of their villages by the traders. They were taken in ships as inanimate objects and in such unhygienic conditions that the sailors on the ships often revolted. Lots of them died during the long journey. It is estimated that not even half of the slave captured reached America alive. Inhumane conditions under which they were forced to work on the plantations cannot be imagined today. So इस सारे के सारे पॉइंट्स को मैंने आपको वैसे कहीं ना कहीं समझा दिया, लेकिन इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन आई थी बीच में, ठीक है, वो ये थी कि up to about middle of nineteen century this trade continued, यानी 1850 के आसपास तक ये स्लेव ट्रेड चला, उसके बाद ये स्लेव ट्रेड बंद हो गया। यानी अफ्रीका से यूरोपियंस जो हैं वो स्लेव ट्रेड पहले पुर्तगालियों ने लिस्बन ले जाना शुरू किया और फिर लिस्बन से आगे यूरोप में बिकता थे और अमेरिका ले जाए जाते थे। लेकिन जब अमेरिका में डिमांड बढ़ गई तो डायरेक्ट अब यूरोप से करेबियन ले जाए जाने लगे और फिर करेबियन से नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका, करेबियन आइलैंड से, ठीक है। और ट्रेवल के दौरान आधे से ज़्यादा तो स्लेव मर जाते थे अनहाइजेनिक कंडीशंस की वजह से, और जब वहां पर प्लांटेशंस में ले जाकर उनसे काम कराया जाता था तो जानवरों से भी बुरा सलूक किया जाता था। जानवरों से हम आजकल अच्छा, आजकल नहीं वैसे भी इंसान जानवरों से काफ़ी अच्छा व्यवहार करता है अनलेस उसका शिकार ना कर रहा हो, ठीक है। लेकिन एक बहुत, आप मान नहीं सकते, आप इमेजिन नहीं कर सकते कितना बुरा व्यवहार किया। अगर आप इमेजिन करना चाहते हैं तो सिनेमा ने कैप्चर किया है, एक मूवी है जेंगो अनचेन्ड, अगर आपने नहीं देखी है तो क्वेंटिन टेरेंटिनो की है, ठीक है, डायरेक्टर है, उनकी मूवी देखिएगा जेंगो अनचेन्ड, या एक ऑस्कर विनिंग मूवी है ट्वेल्व ईयर्स अ स्लेव। इन मूवीज़ को देखिएगा, यहाँ से आपको कुछ जो है वो आइडिया लगेगा कि, अ, क्या हालात थे अमेरिका में उस समय, नॉर्थ अमेरिका में उस समय, ठीक है, और स्लेव ट्रेडिंग और ब्लैक्स की हालत इतनी बुरी क्यों है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, अगर आप जनरली यूट्यूब पे सर्च करेंगे, अगर आप जनरली गूगल पे सर्च करते हो तो बहुत सारा मटेरियल स्लेव्स की बुरी हालत पर आ जाएगा, ठीक है। तो मैं चाहता हूं कि आप एक बार देखें क्या हालत थी, ताकि वो चीज़ आप महसूस कर सकें। खैर, अब यहाँ पर जो मैंने ना कि मिड नाइनटीन सेंचुरी तक ये ट्रेड चला, उसके बाद बंद हो गया, तो ऐसा क्यों? तो मैंने आपको बताया ना, यूएसए ने, यूएसए एस्टेब्लिश हुआ, डिक्लेरेशन उन्होंने लिखा था कि स्लेवरी हटाएंगे, केवल यूएसए से नहीं पूरी दुनिया से हटा देंगे, ऐसी उनकी भावना थी, ठीक है। फिर उन्होंने लाइबेरिया इसीलिए एस्टेब्लिश किया है, ठीक है। फिर सिविल वॉर हुआ, सिविल वॉर के तहत जो है वो स्लेवरी पूरे यूएस में हट गई। अगर पूरे यूएस में स्लेवरी हट गई तो ब्लैक्स हो गए आज़ाद। सो अगर ब्लैक्स आज़ाद हो गए तो जो नॉर्थ अमेरिका है उन्होंने इंपोर्ट करना बंद कर दिया किसका, अफ्रीका से स्लेव्स का। तो सबसे पहले तो पहला ग्राहक अफ्रीका ही खत्म हो गया। फिर दूसरी चीज़, फ्रांस में भी जो है वो धीरे-धीरे ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट किया जिसमें उन्होंने स्लेवरी को अबॉलिश किया। मुझे आप बताएंगे स्लेवरी अबॉलिश कब की गई फ्रांस में, तुरंत कमेंट में बताएंगे, मैंने आपको पिछले एक टॉपिक में कराया वो, ठीक है। और इस तरह धीरे-धीरे यूरोपियन कई शक्तियों ने भी जो है वो स्लेव ले जाने बंद कर दिए, क्योंकि ऑलरेडी, क्योंकि स्लेव्स की जरूरत क्यों थी जब मैनुअल लेबर कराया जाना था। मैनुअल लेबर कब कराया जाना था? जब मशीनें नहीं थी। लेकिन इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की वजह से क्या आ गई, मशीनें। उन्होंने किन्हें रिप्लेस कर दिया? स्लेव्स को या लेबर्स को। तो अब स्लेव्स की जरूरत नहीं है। सो मिड नाइनटीन सेंचुरी में जैसे ही यूरोप में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, ठीक है, वैसे ही स्लेव्स की जरूरत कम हो गई और स्लेव ट्रेड धीरे-धीरे खत्म होता गया। लेकिन एक और कारण है स्लेव ट्रेड के खत्म होने का, वो ये कि यूरोप को कॉलोनाइज कर लिया गया। अब उस जो स्लेव पहले अफ्रीका ले, पहले अमेरिका ले जाया जाता था, जो स्लेव पहले यूरोप में ले जाया जाता था, अब उस स्लेव को अफ्रीका में ही यूज करना शुरू किया गया। क्योंकि जो माइंस पहले नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका में जिन माइंस में काम किया, जिन माइंस में पहले इन african स्लेव्स ने यूरोप में काम किया, अब वही माइंस मेनलैंड अफ्रीका में मिल गई इन यूरोपियंस को 1880 के बाद। तो आज हमें यही समझना है वो 1880 में क्या हुआ ऐसा। तो आइए एक और ये इमेज देखते हैं। तो ये इमेज मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन करी है, this is that trans Atlantic triangular trade, जिसमें मैंने आपको बताया था कि अफ्रीका से स्लेव जाते हैं कहां पर, अमेरिका।
अमेरिका से कच्चा सामान जाता है कहां पर? ब्रिटेन या यूरोप, और यूरोप से तैयार सामान जाता है वापस बिकने के लिए अफ्रीका और अमेरिका। तो ये ट्रांस एटलांटिक ट्रेड मैंने आपको भली भांति समझाया है, ये ट्रायंगुलर ट्रेड आपको भली भांति पता होना चाहिए, ठीक है। तो इसको अगर आपने इसका स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो ले लीजिए, मैं साइड हो जाता हूं। और अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं इस इमेज को तो गूगल पे सर्च कीजिए, कीजिएगा सिंपली ट्रांस एटलांटिक ट्रेड, या आ जाएगी इमेज और इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, आगे बढ़ते हैं स्लेव ट्रेडिंग में। अब extreme brutalities were inflicted on those who tried to escape. जो गुलाम भागना चाहते थे, जो स्लेव भागना चाहते थे, उनको मार दिया जाता था कुत्तों से। मतलब आप मानेंगे नहीं किस तरह की ब्रूटैलिटीज। एग्जाम्पल सेट करने के लिए अन्य स्लेव्स के दिमागों में कि आपको भागना नहीं है, तो जिंदा स्लेव को कुत्तों के सामने डाल दिया जाता था, ठीक है। लिंचिंग जिसे आज हम कहते हैं, वो लिंचिंग शब्द कैसे निकला मैं आपको बताता हूं। दो घोड़ों के साथ अगर आप एक व्यक्ति को बांध देते हैं, एक साइड घोड़े के साथ हाथ बांध दिए, दूसरी साइड पैर, और फिर हम दोनों घोड़ों को आप अपोजिट डायरेक्शन में दौड़-, दौड़ाओ तो व्यक्ति के दो टुकड़े हो जाएंगे। इसको कहा जाता है लिंचिंग। यहां से लिंचिंग वर्ड निकला है। और लिंचिंग की जाती थी किसकी? ब्लैक्स की। क्यों? ताकि एग्जाम्पल सेट हो सके कि आपको भागना नहीं, आपको विद्रोह नहीं करना। यहां से लिंचिंग शब्द जो है वो निकला है, ठीक है। निकला कहां से? नॉर्थ अमेरिका से ही निकला है। खैर, the person who killed a runaway slave was given a reward by the government, और अमेरिका में उसको बाउंटी कहा गया और ऐसे व्यक्ति को बाउंटी हंटर कहा गया। Slavery had become an integral part of colonial system established by European during European countries during this period. By the early 19th century, trade in slave lost its, its importance in the system of colonial exploitation. In fact, some colonial powers used the pretext of abolishing slave trade to go to war against African chiefs and kings to expand their territorial possession. देखिए, स्लेव ट्रेड इतना इस हद तक जो है वो कम हो गया था यूरोपियन शक्तियों के लिए या कॉलोनियल शक्तियों के लिए कि स्लेव ट्रेड को हटाना, जिस, जिस वेरी स्लेव ट्रेड को उन्होंने शुरू किया है, उसी स्लेव ट्रेड को हटाने का एजेंडा, उसी स्लेव ट्रेड को हटाने का बीड़ा उठाया उन्होंने, यूरोपियन कॉलोनिस्ट ने। और वो जो african चीफ्स और वो जो african ट्राइब्स जो पिछले 400 सालों से स्लेव ट्रेड कर रही थी यूरोपियंस के साथ, उनके खिलाफ उन्होंने लड़ना शुरू कर दिया। दैट मीन्स जो यूरोपियन शक्तियां जिन यूरो-, african शक्तियों से स्लेव्स खरीद रही थी, अब वही यूरोपियन शक्तियों ने african शक्तियों के खिलाफ इसीलिए लड़ने लगी कि आप स्लेव्स क्यों बेच रहे हैं, ठीक है। तो समझ रहे हैं आप, जो राजतंत्र होता है ना, जो इस तरह का जो बिजनेस है, जो ग्लोबल ट्रेड जो एस्टेब्लिश किया इन्होंने, इसमें कोई नोबिलिटी नहीं है। भले ही अपने आप को कितना ही जो है वो नोबल ब्रिटेन ने बताया हो, ब्रिटेन के इतिहासकारों को पढ़ेंगे ना, ऑक्सफोर्ड के कुछ इतिहासकार हैं, उनकी किताबें पढ़िए, ठीक है। मेरे पास कुछ ऑक्सफोर्ड के इतिहासकारों की किताबें हैं, उन्होंने इतना ग्लोरीफाई करके बताया ना इंपीरियलिज्म को। मैंने कल नाम बताया था वो रूडियार्ड, ठीक है, उसके अलावा क्या बोलते हैं, फेरी का नाम भी बताया था मैंने कल। तो ये कुछ ऐसे इतिहासकार रहे हैं जिन्होंने बहुत ग्लोरीफाई किया इंपीरियलिज्म को, उन्होंने बहुत बढ़ चढ़ कर बताया कि हमने जो काम किए ना, हमने स्लेवरी हटा दी, हमने सिविलाइजेशन ले आए, हम टेक्नोलॉजी ले आए, ये किया हमने, वो किया, ठीक है। लेकिन जो उन्होंने बुरा काम किया वो नहीं बताते, ठीक है। उन्होंने जो पूरी दुनिया को भूखा रखा है इतने लंबे समय तक, उन सारी चीज़ों के लिए कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। तो भारत जैसे शशि थरूर जैसे कई ऐसे लीडर्स हैं जो आज चाह, आज जो है वो ये डिमांड कर रहे हैं कि ब्रिटेन ने जो भारत को एक्सप्लॉइट किया है, हमारी, हमें जो है वो मुआवजा मिले, ठीक है, आप दीजिए। पहले तो जो जो पोजेशंस हैं आपके पास, खासकर जो वहाँ का क्राउन है उसमें कोहिनूर लगा है, वो कोहिनूर वापस कीजिए पहले। उसके अलावा माफ़ी मांगी आपने, माफ़ी नहीं मांगी अभी तक कि आपने हमारे साथ इतना बुरा किया। सिमिलरली कई african कंट्रीज भी बोलती हैं यूरोपियन कंट्रीज को कि माफ़ी वगैरह मांगी हमसे, आपने हमको एक्सप्लॉइट किया इतना ज़्यादा, ठीक है। तो ऐसा नियर फ्यूचर में तो कुछ होने वाला है नहीं। अब आगे देखते हैं, आगे पचास साल में क्या नया ग्लोबल ट्रेंड आता है। खैर ग्लोबल ट्रेंड्स क्या चल रहे हैं हम पहुंचेंगे वो समझ, ठीक है। अगर आप जुड़े रहे ना मेरे साथ, मैं इतनी भयानक समझ आपकी बनाऊंगा ना कि आपको कोई भी, अगर आप करंट अफेयर का कुछ भी करंट अफेयर पढ़ेंगे ना आप, इंटरनेशनल मैटर का या नेशनल मैटर का, तो उसको आप मल्टी डायमेंशंस के साथ कनेक्ट करेंगे। उसका पॉलिटिकल मोटिव क्या है, उसका सोशल बैकग्राउंड क्या है, उसका इकोनॉमिक बैकग्राउंड क्या है, उसका ग्लोबल बैकग्राउंड क्या है, हर चीज़ समझ आएगी आपको। फिर देखिएगा अखबार पढ़ने में कितना मजा आएगा आपको। तो पहले मैंने बोला ना फाउंडेशंस क्रिएट करते हैं, फिर हम बढ़ेंगे अखबार पढ़ने तक। अचानक से मैं आपको हिंदू समझाने लग जाऊं, ठीक है, क्या समझ आएगा आपको, सब कुछ सर के ऊपर से निकलेगा, ठीक है। तो पहले फाउंडेशंस क्रिएट कीजिए, बहुत ज़रूरी होती हैं फाउंडेशंस, इसीलिए फाउंडेशंस कहा जाता है। बगैर नींव डाले अगर आप मकान बनाएंगे तो हवा से ही गिर जाएगा, ठीक है। खैर आगे देखिएगा। In the meantime, exploration of the interior of Africa had begun and preparations made by European powers to impose another kind of slavery on the continent of Africa for the direct conquest of almost entire Africa. अब हम देखेंगे धीरे-धीरे पूरे africa को किस तरह कॉलोनाइज किया। लेकिन सबसे पहले आइए समझते हैं वीकनेसेस क्या थी africa की। africa की कमजोरियां देखते हैं क्या-क्या थी, ठीक है। अब धीरे-धीरे अब हम उस लेवल तक पहुंच गए हैं जब 1850 के बाद यूरोपियन शक्तियों ने धीरे-धीरे मेनलैंड africa में एंटर करना शुरू किया, क्योंकि जो पहले वो बीमारियों से डरते थे, अब बीमारियों का उनके पास इलाज आ गया है। पहले जो वो african बड़ी शक्तियों से डरते थे अंदर जाने से, अब उनके पास, अब यूरोपियंस के पास बेटर हथियार आ गए हैं और यूरोपियंस के पास ये समझ आ गई है कि हमें बेटर हथियार अफ्रीकन्स को नहीं बेचने, ठीक है। खैर अब देखते हैं अफ्रीकन्स की वीकनेसेस क्या रही, जिसकी वजह से 400 सालों के बाद, 400 सालों तक यूरोपियंस को रोके रहने के बाद वो यूरोपियंस के सामने हार गए।
The interior of Africa was almost unknown to the Europeans up to up, up to about the middle of 19th century. So 1850 तक मेनलैंड यूरोप, मेनलैंड अफ्रीका के बारे में कोई जानकारी नहीं थी किसे, यूरोपियंस को। However, once they were done with the reputation of being a slave traders, the speed with which the European powers conquered Africa is without a parallel. It is necessary to understand the reason for this. They are briefly listed as follows. ठीक है, अब रीजन देखते हैं कि क्यों 1850 के बाद 50 साल के भीतर भीतर ही क्यों जो पहले 400 सालों में केवल 10% लैंड एक्वायर किया था, अब आगे के 50 साल में 90% लैंड एक्वायर कर लिया अफ्रीका का। ऐसा क्या हुआ, आइए समझते हैं। पहला पॉइंट देखिएगा, imperialist countries were far more powerful than African states. तो ये बात हम समझते हैं, पहले इंपीरियलिस्ट शक्तियाँ जो है वो अफ्रीकन शक्तियों को नहीं हरा पा रही थी 400 सालों तक, लेकिन इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के आ जाने की वजह से अब इंपीरियलिस्टिक शक्तियाँ बहुत ज्यादा मजबूत हैं। Second, economic might of the imperialist power was much greater than the economic resources of African states, वही सेम बात। थर्ड पॉइंट, लेटर यानी कि African states did not have resources to fight long war in terms of military strength. ठीक है, मिलिट्री स्ट्रेंथ एक बहुत बड़ी समस्या है। मैंने बोला ना, यूरोपियंस ने अपने आप को मिलिट्री तौर पर सशक्त बनाना शुरू किया, इसीलिए नेशन बिल्डिंग का खेल चला था कि नेशन, और प्रूशिया इसीलिए ऑस्ट्रिया के खिलाफ जो है वो पहले जर्मनी को यूनिफाई करने में कामयाब रहा। क्यों? क्योंकि प्रूशिया ने अपने आप को मिलिटराइज कर लिया था और वो भी दुगने पेस से, राइट। नेक्स्ट चीज, Africans had outdated firearms which had been sold to them by Europeans. They were no match for the new rifles and guns which the Europeans used. ठीक है, अब देखिए अफ्रीकन्स यूरोपियंस को रोकने में कामयाब क्यों हो जा-, हो रहे थे? क्योंकि अफ्रीकन्स जो है वो यूरोपियंस के खिलाफ बंदूकें से लड़ते थे। लेकिन 1880 के बाद अफ्रीकन्स ने ना मिलके बैठ के एक जो है ना कॉन्फ्रेंस करी, सभी अफ्रीकन बड़ी पॉलिटिकल शक्तियों ने, उन्होंने कॉन्फ्रेंस करी और उस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने डिसाइड किया कि हम अब अफ्रीकन्स को हथियार नहीं बेचेंगे। और ये 1880 से पहले से ही ये कॉमन सेंस जो है वो अफ्री-, यूरोपियन कंट्रीज में जनरेट होने लगी कि जो मॉडर्न हथियार है अब हमें ये अफ्रीकन्स को नहीं बेचने, क्योंकि अगर हम मॉडर्न हथियार अफ्रीकन्स को बेच दे रहे हैं, उन्हीं का, उन्हीं का हमारे खिलाफ इस्तेमाल वो 400 सालों से कर रहे हैं, जिससे हम उन्हें तरीके से कॉलोनाइज नहीं कर पा रहे। पहली चीज। दूसरी चीज, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ऑब्वियसली अफ्रीका में नहीं आया, तो वो अपने एंड से उन हथियारों को नहीं बना सकते। तो जो पुराने हथियार यूरोपियंस ने बेच दिए उन्हें, उन्हीं हथियारों के जोर पर उन्हें काम चलाना पड़ रहा था। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, politically like Indians state states in eighteen century the African states were not united. ठीक है, जैसे भारत में जागीरदारी क्राइसिस के बाद, ठीक है, डिक्लाइन हो गया मुगल्स का, पूरा मुगल एम्पायर जो है वो टुकड़े टुकड़ों में टूट गया। मुगल एम्पायर से क्या क्या निकला था? हैदराबाद, कर्नाटक अलग हो गया, मराठे अलग हो गए, ठीक है, बंगाल अलग हो गया, बिहार अलग हो गया, अवध अलग हो गया, उड़ीसा अलग हो गया, सिखों ने अपने आप को अलग कर लिया, राजपूतों ने अपने आप को अलग कर लिया। तो जैसे भारत जो है वो एटीन नाइनटीन सेंचुरी में टुकड़ों में टूट गया था, वैसा ही कुछ सीन अफ्रीका का था, ठीक है। There were conflicts between states and within states, and the rulers and the chiefs often sought the support of Europeans against the against their rivals. As a result of these conflicts, the boundaries of the African states were often changing. As against this, the imperialist countries participating in the scramble for Africa were united. Scramble for Africa अब यहां पर आता है, ठीक है। देखिए, जैसे भारत में राज्य आपस में लड़ते थे और अंग्रेजों ने एक राज्य को सपोर्ट किया और अंग्रेजों ने एक को सेना दी, दूसरे को हराया और फिर सब्सिडरी अलायंस करी उससे, फिर उसके पास पूरे उसके एरिया को धीरे धीरे घेर लिया। वही चीज़ यूरोपियंस अफ्रीका में भी कर रहे थे। वहाँ की जो नेटिव ट्राइब्स हैं उनको पॉलिटिकल सपोर्ट देते थे एक ट्राइब को, ठीक है, एक ट्राइब जो है वो दूसरे पर हावी हो जाती थी, एक ट्राइब दूसरी ट्राइब को खत्म कर देती थी, फिर दोनों ट्राइब पर कंट्रोल कर लेते थे फिर यूरोपियंस। तो जो खेल उन्होंने इंडिया में खेला है, सिमिलर वैसा ही गेम, पॉलिटिकल गेम उन्होंने अफ्रीका में भी खेला है। अब यहां पर आता है scramble for africa, यानी अफ्रीका को अपने कंट्रोल में करने का जो पूरा खेल चला है। तो आइए इस मैप के जरिए ना मैं आपको समझाता हूं कि जब ये scramble पूरा हुआ ना, ठीक है, 1880 का आपने मैप देखा, अब एक ये मैप देखिए, ये मैप है 1905 का, ठीक है। 1880 में आपने देखा था कि जो यूरोपियन शक्तियां थी वो केवल कोस्ट लाइन में थी। अब इस 1905 के मैप में क्लियरली देखिए कि कहां कहां पर यूरोपियन शक्तियां पहुंच गई हैं। तो इन इस बॉक्स के हिसाब से आप देख सकते हैं कि जो ब्लू है वो फ्रांस है। सो जो वेस्टर्न अफ्रीका वाला पूरा रीजन है वो किसके कंट्रोल में है? जो मेनलैंड वेस्टर्न अफ्रीका है, फ्रांस के कंट्रोल में, ठीक है। जो पिंक वाला पार्ट है वो यूनाइटेड किंगडम है। तो आप देखिए इजिप्ट से लेकर सूडान से लेकर नीचे तक पूरा जो है वो किसके कंट्रोल में? ब्रिटेन के। और नीचे south africa वाला रीजन पूरा का पूरा ब्रिटेन के कंट्रोल में। सिमिलरली आप Spain, Germany, Belgium, Portugal, Italy, Turkey, Ethiopia, Morocco, Liberia, ठीक है। अब लाइबेरिया और इथियोपिया दो ऐसे देश आपको दिखेंगे जो कि जो कि किसी भी यूरोपियन शक्ति के कंट्रोल में नहीं आए, ठीक है। क्यों नहीं आए आगे हम डिस्कस करेंगे, लेकिन ये 1905 तक का मैप है। तो 1880 से 1905, 25 सालों में ऐसा क्या हुआ कि पूरा का पूरा मेनलैंड यूरोप ही धर लिया, ठीक है। तो उसके कारण मैंने आपको समझा दिए। नाउ अब देखते हैं पेपर पार्टीशन का मतलब क्या है। आइए पेपर पार्टीशन को समझे। The scramble had created serious rivalries among the imperialist nations. Scramble यानी कि जो भगदड़ मची कि मुझे भी चाहिए और मुझे भी चाहिए, ठीक है। क्योंकि ब्रिटेन को समझ आया जब मेनलैंड अफ्रीका में एंटर करना शुरू किया ना, ठीक है, जब केप ऑफ गुड होप यानी जो सदर्न कॉलोनी थी south africa वाली, उससे जब अंदर एंटर करना शुरू किया तो धीरे-धीरे अंग्रेजों को समझ आएगी यहाँ पर तो डायमंड बहुत सारा है, south africa वाले रीजन में डायमंड है बहुत, गोल्ड है बहुत सारा, ठीक है। जब वेस्टर्न africa वाले रीजन में एंटर करना शुरू किया फ्रेंच ने, तो उन्होंने देखा यहाँ तो ऑयल वेल्थ ही बहुत ज्यादा है, ठीक है। जब इटालियंस ने एंटर करना शुरू किया ईस्टर्न africa से, तो उनको समझ आया कि यहाँ पर तो आयरन और कॉपर और बहुत सारा है। तो जैसे जैसे मेनलैंड africa में एंटर किया यूरोपियन शक्तियों ने, तो उन्हें समझ आया कि मेनलैंड africa में है असली रिसोर्सेज तो जो हमें चाहिए। सो दैट मीन्स जल्दी से जल्दी इनको क्या करो, colonise, and this was the scramble, ठीक है। In fact the scramble to grab the maximum of African territory in the shortest possible time was the result of these rivalries. Many times during the scramble, war between these countries became imminent. But in almost every case, what was avoided, war was avoided and agreements were reached between them. ठीक है, देखिए सभी यूरोपियन शक्तियां मजबूत हो रही हैं, केवल फ्रांस, ब्रिटेन, स्पेन, पुर्तगाल मजबूत नहीं है, अब जर्मनी और इटली भी मजबूत हो रहा है, उधर से रशिया भी मजबूत हो रहा है, ठीक है, पोलैंड, लिथुआनिया, बेल्जियम, नीदरलैंड, ये सारे धीरे धीरे शक्ति पकड़ रहे हैं क्योंकि इंडस्ट्रियलाइज कर रहे हैं अपने आप को। तो अब africa में इन्होंने जो है वो धरपकड़ शुरू करी, लड़ना शुरू किया, और खासकर ये चार बड़ी शक्तियों ने, जर्मनी भी जोड़ लीजिए पांच और इटली छह, ठीक है, और बेल्जियम सात, इन सात बड़ी शक्तियों ने खास तौर पर जो है वो एक दूसरे की टांगें खींचनी africa में शुरू करी। तो इसको कहा गया scramble, और scramble के तहत युद्ध छिड़ने की समस्याएं जो, युद्ध छिड़ने की आशंकाएं बढ़ी, लेकिन कहीं ना कहीं यूरोपियन शक्तियों ने आपस में कॉम्प्रोमाइज किया कि नहीं, हम बातचीत से जो है वो रिजॉल्व कर लेते हैं, africa एक काफी बड़ा कॉन्टिनेंट है, सबके लिए रिसोर्सेज वहां अवेलेबल है, ठीक है। तो ये जो बातचीत का रास्ता निकाला गया ना, वो क्यों निकाला गया, उससे पहले हम कुछ राइवलरीज समझते हैं। देखिएगा, for example Anglo German rivalries in East Africa were resolved in 1890 when Germany agreed to concede Uganda to Britain. Germany ने 1890 को युगांडा जो है वो ब्रिटेन को दे दिया, in exchange for Britain giving away to Germany. In 1884-85 there was a congress in Berlin. अब इन सब राइवलरीज को सॉल्व करने के लिए इन यूरोपियन शक्तियों ने क्या सोचा कि आइए बर्लिन बैठते हैं और एक कांग्रेस करते हैं, ठीक है। उस कांग्रेस में ये सात बड़ी शक्तियां और अन्य बहुत सारी छोटी-छोटी 14-15 जो हैं वो यूरोपियन शक्तियां आई थी, लेकिन मुख्यतः ये सात, Britain, France, Spain, Portugal, Germany, Italy और बेल्जियम, ये सात बड़ी शक्तियां, इन सात बड़ी शक्तियों ने आपस में बैठकर जो है वो क्या फैसला किया, आइए देखिए। उसको कहा गया congress in Berlin. So in 1884-85 there was a congress in Berlin where a group of European states met and discussed how to share out Africa among themselves. No African state was represented at this congress. Treaties were signed between European powers to settle dispute over claims to African territories among themselves.
इस कांग्रेस में हुआ क्या, किसी भी african राजा को, किसी भी african रिप्रेजेंटेशन को नहीं बुलाया गया था। इन्हीं यूरोपियन कंट्रीज ने मैप रखे और स्केल से जो है वो आपस में बांट लिया africa को। यहाँ पर आपको नजर आता है क्यों africa की बाउंड्रीज ऐसी लगती हैं, सीधी लकीरें क्यों हैं, क्यों ऐसा लगता है कि स्केल से बांटा गया। इसीलिए इसको पेपर पार्टीशन कहा गया, क्योंकि africa, africa में कौन देश रहेगा कौन देश नहीं रहेगा, इस चीज को डिसाइड बर्लिन कांग्रेस में इन यूरोपियन शक्तियों ने किया विदाउट african से पूछे, ठीक है। और उनको नेशंस का स्टेटस जो है वो दिया। जो, जो भी ज्योग्राफिकल रीजन उन्होंने काटा उनसे उन्होंने नेशंस क्रिएट कर दिए, ठीक है। और उन यूरोपियन शक्तियों ने आपस में ट्रीटी कर ली कि ये इतना रीजन मेरा, इतना रीजन तुम्हारा। नेक्स्ट देखिएगा, treaties were also signed between African rulers and chiefs and the representatives of European government, European companies और individuals, which were later ratified by their respective government. देखिए, एक तो सेट ऑफ ट्रीटी हुई यूरोपियन शक्तियों के बीच में और दूसरी सेट ऑफ ट्रीटीज हुई यूरोपियन शक्तियां और african चीफ्स के बीच में। लेकिन यूरोपियन शक्तियों ने african चीफ्स के साथ क्यों ट्रीटी करी? क्योंकि अब यूरोपियन शक्तियों को मेनलैंड africa में ट्रेड करना है, मेनलैंड africa के नेचुरल रिसोर्सेज तक पहुंचना है, उनके जो है वो कहां पर कोर है, कहां से निकल कर आ रहे हैं, वहां तक पहुंचना है। तो जो ट्राइब्स हैं, जो चीफ हैं africa के, उनसे समझौता करना पड़ा होगा। लेकिन जो ट्राइबल चीफ्स या जो किंग्स हैं africa के, उनके साथ किया गया धोखा। देखिएगा कैसे। These treaties were often fraudulent and bogus, and in the cases where these were genuine, there were misinter, uh, misrepresented in negotiations with other European countries, and the wrong interpretations put on them were recognized by other European powers. देखिए, फॉर एग्जाम्पल समझते हैं पहले। If an African ruler signed a treaty with a European country to seek the latter's support against a rival, that European country in seeking approval of other European countries interpreted it to mean that African ruler had agreed to make his state a protectorate of the European country. ठीक है, अब ये प्रोटेक्टोरेट वाला क्या फंडा है और किस तरह ये ट्रीटीज फ्रॉडुलेंट थी, आइए मैं समझाता हूं आपको। मैंने क्या बोला कि मान लीजिए कि कोई एक ट्राइब है, वो इटली से मदद मांग रही है, ठीक है, और उस ट्राइबल चीफ ने इटली के गवर्नमेंट से समझौता किया कि आप मेरा इस दूसरे ट्राइबल चीफ के साथ जो झगड़ा चल रहा है इसको सुलझा दीजिए, ठीक है, आप मुझे हथियार की मदद दे दीजिए और मैं आपको जो है वो अपने रिसोर्सेज का इतना हिस्सा दे देता हूँ, ठीक है। सो इटली ने यहाँ पर तो उस राजा के साथ या जो भी चीफ था उसके साथ समझौता कर लिया africa में, लेकिन जब इटली ने यूरोप में जाके बताया ना, क्योंकि जो बर्लिन में कांग्रेस हुई है उन्होंने ये बोला है कि आप, उन्होंने उस बर्लिन कांग्रेस में ये डिसाइड किया गया था कि कोई भी यूरोपियन शक्ति african चीफ्स के साथ जो ट्रीटी करेगी उसको पहले जो है वो रेटिफाई करवाएंगे वो यूरोपियन शक्तियों से।
ठीक है, तो जो इटली की यूरोपियन, इटली ने जो african किसी चीफ के साथ जो है वो ट्रीटी करी है, उसको यूरोप में जाके किस तरह बताया उन्होंने? यूरोप में जाके उन्होंने ये बोला कि जो african चीफ है उसने इतना हिस्सा मुझे दे दिया, या इस तरह बोला कि जो african चीफ है अगर हम सभी मिलकर उस african चीफ की मदद करते हैं ना, तो उसने ये वायदा किया है कि वो अपना पूरा राज्य हमें दे देगा चलाने को, या हमारी शरण में आ जाएगा पूरी तरह। So this was the misinterpretation. जो african चीफ है उसने तो केवल इतना कहा था कि मैं आपको जो है वो इतना हिस्सा जो है वो दे दूंगा अगर आप मदद कर देते हैं तो। मान लीजिए कुछ हिस्सा जो है वो खदान का दे दिया सोने की, या कुछ हिस्सा जो है वो तेल की खदान का, कोयले की खदान का दे दिया, या किसी मिनरल की खदान का दे दिया। लेकिन जो मिस इंटरप्रिटेशन किया गया इटली द्वारा या किसी भी यूरोपियन शक्ति द्वारा, वो ये कि प्रोटेक्टोरेट बनाने की बात हुई है ट्रीटी में, जो कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। और जब ये ट्रीटी रेटिफाई कर देती थी यूरोपियन शक्तियां, और जब इटली वापस गया और इटली ने मदद करी उस चीफ की, और फिर बाद में उस चीफ ने कहा कि ये लो इतना हिस्सा इस खदान का, लेकिन इटली ने कहा कि नहीं पूरा का पूरा राज्य चाहिए, तब इटली के खिलाफ जो है वो चीफ खड़ा हो गया। और इटली सुपीरियर आर्म्स थे उसके पास, इटली ने उस चीफ को डरा धमका के अपनी शक्ति के त-, अपनी शक्ति के आगे झुका दिया। और सो that means एक, एक यूरोपियन शक्ति को अगर africa में, अगर africa में कॉलोनाइजेशन करना था तो अपनी ट्रीटीज को रेटिफाई कराना पड़ता था अन्य यूरोपियन शक्तियों से। इसलिए फ्रॉडुलेंट जो है वो, फ्रॉडुलेंट या फ्रॉड ट्रीटीज जो है वो क्रिएट की जाती थी। ठीक है, देखिएगा, this interpretation was then accepted by other European powers and the process of occupation began without any hindrance from them. In this way the partition of Africa was nearly completed by the end of nineteen century. This position in generally referred to as paper partition. इसको कहा गया है पेपर पार्टीशन। लेकिन जो एक्चुअल पार्टीशन है वो कुछ समय बाद हुआ। एक्चुअल, एक्चुअल पार्टीशन के समय तो वहां के जो नेटिव लीडर्स थे वो उठ के खड़े हो गए ना लड़ने के लिए। ठीक है, देखिए, however the actual partition took much longer and was accomplished by the use of superior military might of the European powers to suppress the resistance by the Africans. तो ये तो चीज ऑब्वियसली हुई। नेक्स्ट देखिएगा, a look at the map of Africa after partition will show how the continent of Africa was partitioned on the paper in conference rooms in Europe. तो ये मैंने आपको बताया ही, ठीक है। About 30% of all boundaries in Africa are in straight lines, right? There were many squabbles among the European powers for territory and trading rights in Africa. अब यूरोपियन शक्तियां आपस में लड़ रही थी अगर आपने कभी मैप देखा है अफ्रीका का, अगर आपके सामने अभी एटलस है तो खोल के देखिएगा, तो रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो जो है ना, रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो की ना एक बाजू सी ऐसी आपको निकलती नजर आएगी अटलांटिक महासागर की तरफ। सो वो बाजू सी क्या बताती है, मतलब एक बहुत छोटा सा हिस्सा जो है उसका प्रोट्रूड मतलब एक्सटेंड होगा अटलांटिक महासागर तक, और वो ये बताएगा कि किस तरह रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो को बहुत छोटी सी कोस्ट लाइन दी गई है। तो कॉन्गो बार बार अपने लिए कोस्ट लाइन मांग रहा होगा, इसीलिए यूरोपियन शक्तियों ने उसको छोटी सी कोस्ट लाइन दी। तो कॉन्गो तो राष्ट्र बाद में बना है ना, पहले वो किसी यूरोपियन शक्ति के कंट्रोल में होगा। तो किसके कंट्रोल में था कॉन्गो? बेल्जियम के कंट्रोल में था। और लियोपोल्ड सेकंड जो है वो बेल्जियम का शासक था, और वो तैयार नहीं था, वो बहुत ज़्यादा क्रूअल था एक्चुअली। वो इतना ज़्यादा क्रूअल था कि वो अपने मजदूरों के हाथ कटवा देता था अगर कोई उसको डिफाई करता उसके खिलाफ, मतलब उसके ऑर्डर्स को फॉलो करने की अगर अगर उसके ऑर्डर्स को फॉलो नहीं किया जाता था तो वो हाथ पैर कटवा देता था मजदूरों के। तो ये आम बात थी इस तरह की सजाएं देना, ठीक है। और, और भी बहुत सारी क्रुएल्टी उसने करी है मजदूरों पर या स्लेव्स पर, ठीक है। देखिएगा, Belgium for example, French and British interest collided in Egypt and Sudan. आज आप देखेंगे जो पूरा का पूरा इजिप्ट एम्पायर है ना, वो दो मुख्य कंट्रीज में, तीन मुख्य कंट्रीज में टूट गया है, इजिप्ट, सूडान और साउथ सूडान, ठीक है। ये कभी पूरा का पूरा एक ही देश हुआ करता था, मतलब इसकी बाउंड्री घटती बढ़ती रही है, लेकिन नाइल रिवर के अराउंड रहा है ये पूरा का पूरा देश। तो पूरा का पूरा देश ऑटोमन एम्पायर के कंट्रोल में था, 1880 का मैप देखिएगा। फिर धीरे धीरे ऑटोमन एम्पायर से फ्रेंच और ब्रिटेन ने छीन लिया। अब फ्रेंच और ब्रिटेन के बीच में कॉन्फ्लिक्ट रहा कि कौन कितना हिस्सा कवर करेगा इसका। तो जो नॉर्थ वाला पार्ट है वो इजिप्ट ब्रिटेन के कंट्रोल में, कुछ हिस्सा फ्रांस के कंट्रोल में, कुछ हिस्सा जो है वो सूडान का फ्रांस के कंट्रोल में, कुछ ब्रिटेन के कंट्रोल में। और आज जो है वो हमें इजिप्ट तीन हिस्से में टूटा हुआ दिखता है, इजिप्ट, सूडान और साउथ सूडान, ठीक है। और इथियोपिया वाला कुछ रीजन भी इजिप्ट में, जो प्रेजेंट डे इथियोपिया है उसका रीजन कुछ इजिप्ट में पहले भी था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, Belgium opposed an agreement in 1884 signed by Britain and Portugal demarcating their areas of influence as it would have resulted in denial of sea access to Congo. इसीलिए फिर आप मैप देखिएगा, बेल्जियम को एक थोड़ा सा हिस्सा जो है वो सी एक्सेस का दिया है, ठीक है। तो आप नीचे देखेंगे बेल्जियम, सॉरी जो कॉन्गो है उसके नीचे जो है आपको नजर आएंगी जो कंट्रीज। मैंने आपको जो मैप दिखाया है ना, जिसमें प्रेजेंट डे के हिसाब से कौन सी कंट्री किस यूरोपियन शक्ति के पास है, वो मैप एक बार फिर से आएगा आगे, उसमें मैं आपको एक पूरा फंडा समझाऊंगा, यहां पर ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को, ठीक है। However, almost every time the overlapping claims of European colonies were resolved through negotiations in different conferences and any significant conflict was averted. So ये जो पूरा का पूरा इंपीरियलिज्म हुआ है ना, ये जो न्यू इंपीरियलिज्म फैला, जो कॉलोनाइज किया पूरे अफ्रीका को, इसमें यूरोपियन शक्तियां आपस में लड़ी नहीं है ज्यादा। अगर कोई झगड़ा हुआ भी तो उसको बैठकर सुलझाया गया। तो ये यूरोपियन शक्तियों ने यहाँ पर मैच्योर मैच्योरिटी दिखाई कि अगर कॉलोनाइजेशन करना ही है, ठीक है, तो हम क्यों लड़ें।
लेकिन अंत में युद्ध तो हुआ ही है ना, वर्ल्ड वॉर तो हुआ ही ना हमें 1914 में जाकर। तो वर्ल्ड वॉर के, वर्ल्ड वॉर जब आपको मैं पढ़ाऊंगा ना, तब उसमें बताऊंगा कि क्यों यूरोप में बड़ी, बड़ी, बड़ा युद्ध नहीं हुआ और फिर क्यों, अ, सॉरी, क्यों अफ्रीका में बड़ा युद्ध नहीं हुआ 1880 से लेकर 1914 तक, लेकिन फिर क्यों यूरोप में 1914 में इतना बड़ा युद्ध छिड़ गया, कारण क्या है उसके, ठीक है। और अफ्रीका में जो scramble चला, अफ्रीका को जो कॉलोनाइज किया गया है, इसका क्या रोल है। आगे देखिएगा, अब देखते हैं african रेजिस्टेंस। अब अफ्रीका के लोगों ने कैसे रेजिस्ट किया यह समझना है हमें। पहला पॉइंट देखिएगा, across Africa European attempts to colonize the lands were met with resistance obviously, but contest between African states and European powers was never equal due to European superior arms. ठीक है, यूरोपियन शक्तियां सुपीरियर थी अफ्रीका से, इसलिए कॉन्टेस्ट बराबर का नहीं था, बराबरी का मुकाबला नहीं था। Sometimes African societies try to form alliances with the Europeans. They hoped the agreement would allow them to remain independent. In some cases, the Europeans did help defeat the rivals, but then turned on their African allies. Other times, Africans resisted the Europeans with whatever forces they would, they could raise. The single exception of Ethiopia. देखिए, इससे पहले के पॉइंट्स मैं आपको समझाता हूं, बिल्कुल सिंपल सी बात है। यूरोपियन शक्तियों ने अफ्रीका को धीरे-धीरे, पहले कोस्ट लाइन में थे वो, अब कोस्ट लाइन से अंदर एंटर करना शुरू किया। जो african किंगडम्स थी उन्होंने रेजिस्टेंस दिया ऑब्वियसली, लेकिन यूरोपियंस के पास ज्यादा बड़े हथियार थे तो african किंगडम्स उनके सामने चीफ्स नहीं टिक सके, पहली चीज। दूसरी चीज, अब जो आपस की राइवलरीज थी उसका फायदा उठाया यूरोपियंस ने, ठीक है। तो किसी एक चीफ की मदद कर देते थे दूसरे के खिलाफ, दू-, दोनों चीफ्स आपस में लड़ जाते थे, दोनों कमजोर हो जाते थे और फिर उनको हथियाना जो है वो यूरोपियंस के लिए आसान हो जाता था। तो फूट डालो, शासन करो, उन्होंने अफ्रीका में भी यूज किया है, ठीक है, divide and rule, divide and conquer. लेकिन एक ऐसा देश था इथियोपिया जो कि कभी भी कंट्रोल में नहीं आ सका यूरोपियन शक्तियों की, ठीक है। The single exception of Ethiopia, all these, all these attempts of resistance ultimately failed. Ethiopia was the only African nation to successfully resist the Europeans under the leadership of Menelik II. So Menelik II जो है वो इथियोपिया का शासक था, 1889 में कोरोनेशन हुआ उसका और अपने मरते दम तक वो शासक रहा। मेनेलिक सेकंड एकमात्र ऐसा शासक था जिसने जो है वो काफी अच्छी पॉलिटिकल अथॉरिटी गेन कर ली थी। क्यों? क्योंकि इथियोपिया आप देखेंगे, इथियोपिया है नॉर्थ ईस्टर्न अफ्रीका में, और उसके पास, इथियोपिया के पास जब मेनेलिक सेकंड स्ट्रांग था तो इथियोपिया के पास क्या थी, रेड सी के साथ कोस्ट लाइन थी। तो रेड सी में कोस्ट लाइन होने का मतलब क्या है कि जितना भी भारत के साथ ट्रेड है उसका मुनाफा जो है वो इथियोपिया का मिल रहा था, ठीक है। वही कोस्ट लाइन एक्वायर करने का काम african यूरोपियंस ने किया, ठीक है। तो लेकिन यूरोपियंस को कोस्ट लाइन भी चाहिए थी और इथियोपिया का मेनलैंड भी चाहिए था, इसीलिए और तीन बड़ी शक्तियां।
ठीक है, कौन कौन सी? फ्रांस, ब्रिटेन और इटली। इन तीनों को मेनेलिक सेकंड ने आपस में लड़वाया, तीनों को आपस में कमजोर कर दिया ताकि कोई भी मिलकर इथियोपिया को अपने सब्जुगेशन में ना ला सके। ठीक है, देखिएगा कैसे। He became emperor of Ethiopia in 1889. He successfully played Italians, French and British against each other, all of whom are striving to bring Ethiopia under their sphere of influence. Ethiopia को अपने कंट्रोल में लाने का मतलब क्या है? क्योंकि इथियोपिया वाला रीजन ना कॉफी प्रोड्यूस करता है बहुत अच्छी क्वालिटी की और बहुत बड़े लेवल पर। इथियोपिया से कोकोआ का प्लांट जो है वो काफी बड़े लेवल पर प्रोडक्शन देता है कॉफी का। उसके अलावा नेचुरल रिसोर्सेज और भी बहुत है, सोना वगैरह भी बहुत है, प्लस स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस तो है ही, ठीक है, रेड सी के साथ proximity. Now in the meantime he built up a large arsenal of modern weapons purchased from France and Russia. अब इटालियंस, फ्रेंच और ब्रिटेन को आपस में लड़ाकर रशिया और फ्रांस से वो हथियार उसने बड़े लेवल पर खरीदे हुए। About to sign a treaty, अब देखिएगा, about to sign a treaty with Italy, Menelik discovered differences between the wording of the treaty in Amharic, Ethiopian language and Italian language. जब इटली के साथ वो ट्रीटी कर रहा था ना, तब उसने ट्रीटी में गलती पकड़ ली। अब ये जो मैंने बोला ना फ्रॉजुलेंट ट्रीटीज करते थे कौन, यूरोपियंस, और african चीफ्स को पता नहीं चलता था, ठीक है। मेनेलिक सेकंड ने वो गलती पकड़ ली, वो चालाकी पकड़ ली उनकी। जो ट्रीटी के कागज थे ना, उसमें अमरिक जो भाषा है इथियोपिया की, उसमें कुछ और लिखा हुआ था और इटालियन में कुछ और लिखा हुआ था, ठीक है। तो यूरोपियन इतने चतरे बनते थे कि वो ये सोचते थे कि अफ्रीकन्स को पता ही नहीं चलेगा, हम लैटिन में, इंग्लिश में, फ्रेंच में कुछ भी लिख दें, ठीक है। वो पकड़ लिया किसने, मेनेलिक सेकंड ने, और जैसे ही उसने पकड़ा ही withdrew from the treaty. Treaty क्या थी कि इटालियंस को कुछ जो है वो अपना हिस्सा कोस्ट लाइन का दे देगा इथियोपिया, और इटालियंस के साथ जो है वो समझौता हो जाएगा, युद्ध जो है वो विराम हो जाएगा, ये ट्रीटी में लिखा हुआ था। लेकिन दूसरी साइड इटालियंस ने क्या ट्रीटी में लिखा हुआ था, वही पुरानी चीज जो मैंने आपको समझाई कि युद्ध में मदद करने के बदले जो इथियोपिया है वो पूरा का पूरा जो है वो इटा-, इटली के कंट्रोल में आना आ जाएगा, ठीक है। सो प्रोटेक्टोरेट स्टेट बन जाएगा। ये जो है वो चालाकी किसने पकड़ ली, मेनेलिक ने। So Menelik believed he was giving up a tiny portion of Ethiopia. However, the Italians claimed all of Ethiopia as a protectorate. Meanwhile, Italian forces were advancing into northern Ethiopia. Menelik declared war and in 1896, in one of the greatest battles in history of Africa, the Battle of Adowa, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, Battle of Adowa, Ethiopian forces successfully defeated Italians and maintained their nation's independence. So 1896 में इथियोपिया ने इटली को बड़े लेवल पर हरा दिया और Ethiopia remained a independent nation. लेकिन इथियोपिया remained independent nation, लेकिन इथियोपिया की कोस्ट लाइन छीन ली गई। कोस्ट लाइन ब्रिटेन, फ्रांस, इटली ने तीनों ने छीन ली। सो प्रोड्यूस तो इथियोपिया ने बहुत किया, लेकिन एक्सपोर्ट करने का जिम्मा जो है उसके खुद के पास नहीं रहा, कोस्ट लाइन जो है वो ले ली गई उससे। खैर आगे बढ़ते हैं, बट आपको ध्यान रखना है, मैंने एक सेकंड। अब ये मैप देखिएगा, ये मैप बहुत इंटरेस्टिंग है। इस मैप में ना 1880 से लेकर 1914 तक ये दिखाया हुआ है कि किस, किस साल में जो है वो किस कंट्री को या किस रीजन को कॉलोनाइज किया गया, किस शक्ति द्वारा, किस यूरोपियन शक्ति द्वारा, ठीक है। तो नीचे जो बॉक्सेस हैं, इन बॉक्सेस में आप क्लियरली देख सकते हैं कि कंट्रीज लिखी हुई हैं, Belgian, British, French, German, Italian, Portuguese और स्पेनिश। ये सात कंट्रीज हैं। इन सात कंट्रीज ने किस तरह जो है वो कॉलोनाइज किया। तो पहले इथियोपिया की बात देख लेते हैं, क्योंकि अभी हमने पढ़ा है। सो ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका दिख रहा है आपको, ठीक है। इसमें देखिएगा इथियोपिया इज इंडिपेंडेंट, इथियोपिया के नीचे क्या लिखा है, इंडिपेंडेंट है, ठीक है। लेकिन जो इसकी कोस्ट लाइन है, ठीक है, वो देखिए ब्रिटिश सोमालिया के कंट्रोल में है ऊपर, और दूसरी साइड जो है वो एरिट्रिया है। एरिट्रिया देखिए किसके कंट्रोल में है, आप क्लियरली देखेंगे कि वो इटालियन कंट्रोल में है, और बीच में जो है वो सोमालीलैंड फ्रांस के कंट्रोल में है। तो जो पोटेंशियल कोस्ट लाइन इथियोपिया की थी वो फ्रांस, ब्रिटेन और इटली ने अपने कंट्रोल में ले ली, ठीक है। उसके अलावा बाकी ये बहुत इंपॉर्टेंट मैप है और बहुत अच्छा मैप है, इसकी आप जो है वो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, इसको डाउनलोड कर लीजिएगा अगर आपको मिल जाए, गूगल में मिल जाएगा, लिखिएगा, ठीक है, scramble for africa 1880 से 1914 टाइटल डालिएगा, इमेजेस में जाइएगा, वहां पर आपको ये मैप मिल जाएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट मैप है। इसमें क्लियरली लिखा गया है कि कौन सा रीजन कब एक्वायर किया गया, ठीक है। सो दक्षिण में देखिए, दक्षिण में बिल्कुल साउथ में यूनियन ऑफ south africa कब बनी है, 1910 में जाकर बनी है, ठीक है, लेकिन किसके अंडर थी, ब्रिटेन के अंडर थी। उसके ऊपर आप देखेंगे जर्मन साउथ वेस्ट अफ्रीका 1884 में, जर्मन ईस्ट अफ्रीका, अब जर्मनी ने देखिए साउथ वेस्ट अफ्रीका और ईस्ट अफ्रीका दो जो है वो जर्मन पोस्ट कंट्रोल है। उसके बाद अंगोला 1891, अंगोला किसके कंट्रोल में है, आप देख रहे हैं पोर्तुगीज के कंट्रोल में। और ये रहा देखिए बेल्जियन, मैंने बोला था ना बेल्जियन जो है वो उसके कंट्रोल में कॉन्गो है, और ये छोटी सी बाजू जो है देखो निकल के अटलांटिक ओशन में आ रही है ना बेल्जियम की, किसके किसके बीच में, फ्रेंच और पोर्तुगीज लैंड के बीच में, क्योंकि ब्लू वाला फ्रेंच है और पर्पल वाला पोर्तुगीज है। सो फ्रेंच और पोर्तुगीज लैंड के बीच में आपको हल्का सा पिंक नजर आ रहा है, दैट इज बेल्जियम। तो मैं आपको ये पूरा एक्सप्लेन करूंगा, इस मैप को जो है वो आप इसकी स्क्रीनशॉट खींचिएगा या डाउनलोड कर लीजिएगा, देखिएगा इसको डिटेल में, बहुत बढ़िया मैप है, इसमें सब बताया है कि किस, आप यहां देखेंगे कि 1880 के बाद मैक्सिमम जो है वो मेनलैंड अफ्रीका को कॉलोनाइज किया गया है। आगे बढ़ते हैं, अब हम देखते हैं कि इस कॉलोनाइजेशन का इंपैक्ट क्या रहा है अफ्रीका के ऊपर, ठीक है। So impact of colonial rule on Africa बहुत इंपॉर्टेंट।
European colonial rule forever altered African lives, कैसे? देखिए पहला पॉइंट है, for the most part the effects were negative but in some cases Europeans brought benefits. तो अगर किसी भी चीज का इंपैक्ट हम पढ़ते हैं ना, तो पॉजिटिव और नेगेटिव न्यूट्रल हमें, या पॉजिटिव और नेगेटिव इंपैक्ट हमें दोनों पता होने चाहिए, ठीक है। तो वैसे तो कॉलोनाइजेशन के नेगेटिव इंपैक्ट्स ही रहते हैं मोस्ट ऑफ द पार्ट, लेकिन कुछ पॉजिटिव इंपैक्ट भी हो सकते हैं, तो वो मेंशन करना भी हमें ज़रूरी है, क्योंकि कमीशन, कमीशन हमसे ये चाहता है कि हम सिल्वर लाइनिंग ढूंढना हमें आता हो, ठीक है, चाहे कितनी भी समस्या हो उसमें एक सिल्वर लाइनिंग हमें खोजना अगर आती है तो वो सिल्वर लाइनिंग के आपको मार्क्स ज़रूर मिल जाएंगे, क्योंकि एक पॉजिटिव एटीट्यूड बना के रखना बहुत अनिवार्य है, क्योंकि अगर आप पॉजिटिव एटीट्यूड नहीं बनाएंगे तो वो पॉजिटिव समय कभी आ ही नहीं सकेगा, ठीक है। तो वो पॉजिटिव एटीट्यूड बनाए रखना बहुत अनिवार्य है। इसीलिए कभी कभी भी अगर आप क्रिटिकली आंसर दे रहे हैं किसी का, या क्रिटिकल इवैल्यूएशन कर रहे हैं, या अगर आपको जो है वो एनालिसिस करना है, एग्जामिन करना है, तो पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स दोनों पर, केवल नेगेटिव पर जोर मत डालिएगा, पॉजिटिव्स आपको अगर कोई भी कितनी भी बुरी चीज़ है उसमें कुछ ना कुछ आपको सिल्वर लाइनिंग इसलिए कहा जाता है, ठीक है, कुछ ना कुछ पॉजिटिव आपको ढूंढकर निकालना ही है उसमें से, ठीक है। और अगर पूछा ही नहीं गया पॉजिटिव तो देन डोंट, डोंट बॉदर ना। अगर सवाल में पूछा ही नहीं गया, सवाल में सवाल इसी तरह का ही बना है कि आपको केवल नेगेटिव ही बताना है, तब तो उसमें से कुछ पॉजिटिव निकल नहीं सकता। लेकिन कोशिश कीजिए, क्योंकि ज़रूरी नहीं है, मान लीजिए सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जो यहूदियों के ऊपर या पॉलिश पीपल के ऊपर जर्मनी या ऑस्ट्रिया के द्वारा जो की गई एट्रोसिटीज़ हैं उसके बारे में अगर आपको लिखना है तो उसमें क्या पॉजिटिव है? कुछ भी नहीं है। लेकिन पॉलिश पीपल के लिए पॉजिटिव नहीं है। अगर आपको पॉजिटिव ढूंढना है तो आपको पर्सपेक्टिव चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप पॉलिश पीपल के हिसाब से देखेंगे तो उन पर एट्रोसिटीज़ हुई हैं, लेकिन अगर आपको पॉजिटिव ढूंढना है तो आप ऑस्ट्रियन पीपल के हिसाब से देखिए कि हो सकता है कि उनका बिजनेस में बूम आया हो, हो सकता है कि और कुछ बहुत सारी चीज़ें जो है वो उनके लिए पॉजिटिव निकल कर आ सकती हैं। तो बेसिक एग्जाम्पल मेरा मतलब कहना मैं ये चाहता हूँ कि अगर कोई ऐसी सिचुएशन है जहाँ पर नेगेटिव नहीं आ रहा है तो आपको परसेप्शन आपको चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि नेगेटिव अगर मतलब अगर आप पॉजिटिव कोई एस्पेक्ट नहीं ढूंढ पा रहे हैं सो दैट मीन्स आप जो है वो केवल नेगेटिव एस्पेक्ट वाले परसेप्शन से ही देख रहे हैं, आपको परसेप्शन चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। यानी कि आपको फॉर एग्जांपल जर्मनी की तरफ से सोचना पड़ेगा कि पोलैंड में हॉलोकास्ट करने से जर्मनी को क्या फायदा मिला, ठीक है। खैर वो काफ़ी डार्क चीज़ है, मैं आपको वर्ल्ड वॉर पढ़ाऊंगा तो सारी चीज़ें वहां पर एक्सप्लेन करूंगा, वहां पर वो चीज़ें हम इंक्लूड, वो एग्जाम्पल्स हम उठाएंगे ही ना। यहां देखिएगा पॉजिटिव नेगेटिव दोनों देखते हैं। The important points could be summarised as follows, ठीक है। नेगेटिव पॉजिटिव हम दोनों देखते हैं क्या हुए। Africans lost control of their land and their independence, ये हम समझ गए। दूसरी चीज, famines resulted from the change of cash crops in place of subsistence agriculture. अब देखिएगा यूरोपियंस ने अफ्रीका को अपने कंट्रोल में लिया क्यों? ताकि वो जो मेनलैंड अफ्रीका से निकलने वाले जितने भी रिसोर्सेज हैं उन सभी रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट कर सकें, और उन सभी रिसोर्सेज में एग्रीकल्चरल रिसोर्सेज भी आते हैं। दैट मीन्स अब यूरोप से वो बाजरा ये सब चीज़ें तो उठाएंगे नहीं ना, ठीक है, यानी कि अनाज नहीं चाहिए उनको, अनाज के लिए भारत है उनके पास, ठीक है। अब यूरोप से उन्हें चाहिए जो कैश क्रॉप्स हैं, क्योंकि जो कमर कैपिटलिस्ट इकॉनमी में केवल वही चीज़ें सस्टेन करेंगी, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में केवल वही चीज़ सस्टेन कर सकती है जिससे मुनाफा निकल सके, ठीक है। बेसिक एग्जांपल देता हूँ, आज, आज अगर आप यूट्यूब पे देखेंगे या और जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, आप कहेंगे कि ये क्रिंज कंटेंट है, है ना। और जितने भी क्रिंज कंटेंट है आप बोलेंगे कि ये क्रिंज कंटेंट इतना पॉपुलर क्यों है। बहुत सारी ऐसी क्रिंजी चीज़ें हैं जो पॉपुलर हैं, ठीक है, जो आपको क्रिंज देंगी, लेकिन वो पॉपुलर क्यों है? क्योंकि वो बिक रहा है। और कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में जो चीज़ बिक रही है ना, केवल उसी का ही, केवल उसी की वैल्यू है, सब सब्सटेंस की वैल्यू नहीं है। अगर आप कहेंगे जैसे मैं हूं, ठीक है, आप बोलेंगे कि ये इतना अच्छा टीचर है, इतना अच्छा पढ़ा रहा है, केवल प-, 150 बच्चे ही क्यों देख रहे हैं इसे? क्यों? क्योंकि कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के तहत मैं जो पढ़ा रहा हूं ये, ये ऐसी चीज़ नहीं है जो बिक सके, ठीक है। वहीं पर ही अगर कोई एक क्रिंजी कोई भी चीज़ होती है, ठीक है, कोई भी मीडिया, मास मीडिया की चीज़ है, उस पर मिलियंस व्यूज आ जाते हैं, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच रही है। सो जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है वो केवल उसी को ही प्रमोट करेगी जिससे मुनाफा निकल रहा है। अब मेरा कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के खिलाफ बोलने से कैपिटलिज्म का मुनाफा थोड़ी हो रहा है, राइट। तो इसीलिए मैं जो है वो, मतलब कहने का मतलब कि ऐसा, ऐसी चीज़ें जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के खिलाफ हैं या कैपिटलिस्ट इकोनॉमी को जिनसे मुनाफा नहीं निकल रहा है वो प्रमोट नहीं होती है, ठीक है। और उसको प्रमोट करना आप ही के हाथ में है। सो इनडायरेक्टली मैं कहना यह चाहता हूं कि इन वीडियोस को शेयर करें। अगर आप चाहते हैं कि मेरी, अगर आपको मेरा पढ़ाना कुछ समझ आ रहा है, आपको लग रहा है कि मेरे जो कॉन्सेप्ट्स हैं आपके काम आ रहे हैं, ठीक है, so make sure you share this videos, ठीक है। आप जुड़े रहें मेरे साथ, बहुत अच्छी बात है। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि अगर स्टूडेंट्स मुझे रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं, जो रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं स्टूडेंट्स, उन पर मैं खास ध्यान दे रहा हूँ, ठीक है। आप अगर शेयर करेंगे तो और बहुत सारे स्टूडेंट्स का शायद हो सकता है भला हो जाए, ठीक है। So make sure you share these videos, जहां पर भी जो भी सोशल मीडिया से आप जुड़े हैं वहां पर शेयर डेफिनेटली कीजिएगा। और मैं व्यवस्था बनाऊंगा जल्द से जल्द, ठीक है, कि मैं आपके साथ सोश-, सोशल मीडिया पर आकर जुड़ूं, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक वगैरह के माध्यम से मैं आपके साथ जो है वो जुड़ना शुरू करता हूं अब धीरे धीरे। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बोला था कि मैं सोशल मीडिया से दूर रहता हूं, लेकिन मैंने बैठकर कल सोचा इसके बारे में बहुत कि शायद हो सकता है कि अब वो समय आ गया है कि मुझे भी सोशल मीडिया पर उतरना चाहिए, ठीक है। खैर आगे बढ़ते हैं। So famines resulted from the change to cash crops in place of subsistence agriculture. Subsistence agriculture का मतलब ये है कि ऐसी चीजें उगाई जाएं जिससे पेट भरे, खाने पीने का सिस्टम बैठे, है ना, यानी कि जो ऐसी क्रॉप्स हैं, अनाज है जो खाने लायक है। और कैश क्रॉप्स क्या होती है, जो बिके, जैसे कि रबर, ठीक है, कॉटन, इस कॉफी, इस तरह की चीजें जो है वो मास प्रोडक्शन करवाई गई africa में, जो कि बेची जा सके, किनके द्वारा, कॉलोनिस्ट द्वारा। कहाँ बेची जा सके, जो मैन्युफैक्चरिंग कंट्रीज है उनको भेजी जा सके और वो फिर मैन्युफैक्चर कर सके उससे प्रोडक्ट। और जो अनाज है वो africa में नहीं उगाया गया। इससे रिजल्ट क्या निकला कि आपको जो फोटोज देखने को मिलती है ना, जिसमें बिल्कुल बारीक बारीक african लोग हैं जिनकी हड्डियां निकल के आ गई हैं, यानी कि भूखमरी फैली africa में बहुत ज़्यादा, और बहुत ज़्यादा फैली। माय फ्रेंड्स, आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि कितनी भूखमरी africa में फैली और आज भी है, केवल इसी वजह से कि जो इकोनॉमिक सिस्टम इन कॉलोनिस्ट लोगों ने africa में एस्टेब्लिश किया है, जो african कंट्रीज हैं वो आज तक उससे उभर नहीं सकी हैं। आज तक african कंट्रीज उसी उसी इकोनॉमिक सिस्टम में उलझी हुई हैं। क्यों? क्योंकि कॉलोनीज तो भले ही इन इन वेस्टर्न शक्तियों ने उठा ली हैं, लेकिन अभी भी इकोनॉमिक पॉलिटिकल कॉलोनाइजेशन अन्य तरीकों से किया हुआ है जो कि मास मीडिया में हमें नजर नहीं आता, लेकिन कॉलोनाइजेशन है, पकड़ है उन शक्तियों की, उन यूरोपियन यूएस की शक्तियों की पकड़ है, खासकर यूएस की शक्ति की africa पर काफी मजबूत पकड़ है। ठीक है, खैर आगे बढ़ते हैं। Africans also suffered from a breakdown of their traditional cultures. Traditionally authoritative, authority, traditional authority figures were replaced. Homes and properties were transferred with little regard to their importance to the people. Contempt for traditional culture and admiration of European life undermined stable societies and caused identity problems for Africans. जैसा कि भारत में हुआ। भारत में लोगों को ये समझ ही नहीं आया कि भारत में इतनी गर्मी है और मैं क्यों इतने टाइट कपड़े पहन के जो है वो पैंट पहन के और इतनी टाइट शर्ट पहनकर क्यों घूम रहा हूं मैं, ठीक है, जबकि मैं खुली धोती लुंगी पहन सकता हूं और रिलैक्स होकर रह सकता हूं। लेकिन अगर ऐसा करता है कोई भारतीय, कोई अगर मान लीजिए कोई कॉर्पोरेट व्यक्ति है, वो अगर ऐसा करता है तो उसको कॉर्पोरेट व्यक्ति नहीं समझा जाएगा ना। जैसे मैंने आपको कहा था कि गाय पालना भारत के लिए कॉमन था, भारत के लिए बहुत कॉमन है, लेकिन आज क्या कोई कॉर्पोरेट व्यक्ति गाय पाल सकता है अपने फ्लैट पर, राइट? तो पहली बात तो फ्लैट में गाय पाल, पालना उनके लिए मुश्किल हो जाएगा, राइट? तो ये है समस्याएं। आइडेंटिटी क्राइसिस, भारत के लिए जो चीज, भारत की जो आइडेंटिटी थी, जो भारत के लिए कल्चरली, ज्योग्राफिकली जो भारत के लिए सूटेबल है, वो यूरोपियन इन्फ्लुएंस से पूरी तरह बदल गया। वही सेम चीज़ africa में हुई। africa के ट्राइब्स के लिए जो चीज़ इंपॉर्टेंट थी वो यूरोपियन इन्फ्लुएंस में पूरी तरह उलट पुलट हो गई। प्लस अब यूरोपियंस ने कागज में रखकर जो है वो लाइनें खींच दी, उसके हिसाब से उन्होंने रीजन्स को बांट दिया।
तो इससे हुआ ये कि कई दुश्मन ट्राइब एक साथ आ गई और कई जो दोस्त ट्राइब हैं उनके दो अलग-अलग टुकड़े हो गए। समझ रहे हैं? पूछा नहीं गया ना african से, african से पूछा नहीं गया ना कि आपको किस कितना हिस्सा चाहिए। अब भारत में क्यों नहीं है ऐसी सीधी लकीरें? क्योंकि जो भारत की जो पॉलिटिकल शक्तियाँ थी वो वहाँ पर मौजूद थी जब ये पार्टीशन हो रहे थे, ठीक है। लेकिन यूरोप की पॉलिटिकल शक्तियाँ मौजूद नहीं थी, इसलिए नॉट यूरोप लेकिन african की पॉलिटिकल शक्तियाँ मौजूद नहीं थी, इसलिए यूरोपियंस ने जिस तरह बांटा उसी तरह उन्होंने, जैसा उन्होंने पेपर पार्टीशन किया वैसा ही उन्होंने एक्चुअल पार्टीशन किया। इससे हुआ क्या, जो सिमिलर ट्राइब्स हैं, जो दोस्त ट्राइब हैं वो अलग-अलग देशों में चली गई, जो दुश्मन ट्राइब्स हैं वो एक देश में आ गई, और जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं वो बढ़ गए, घटे नहीं बढ़े। लेकिन मेनलैंड अफ्रीकन्स में जो african नेटिव्स के कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उसका नुकसान किसे हो रहा है? उस कॉन्फ्लिक्ट का नुकसान हो रहा है अफ्रीकन्स को, लेकिन उस कॉन्फ्लिक्ट का फायदा हो रहा है यूरोपियंस को। देखिए यहाँ पर डिफरेंस है। भारत में जब हम इतिहास पढ़ते हैं ना तो हम सोशलिज्म की नजर से पढ़ रहे होते हैं, क्योंकि जो शुरुआती भारतीय सरकारें हैं ना उन्होंने भारत को एक सोशलिज्म की डायरेक्शन प्रोवाइड करी। हमारे वेरी प्रेम्बल में लिखा है कि India is a socialistic republic, socialistic secular democratic republic, right, ठीक है। तो हम खासकर मैं जो पढ़ाता हूं, मैं मेरा आउटलुक बहुत ज्यादा सोशलिस्टिक होता है, लेकिन अगर आप यूरोप के इतिहासकारों की अगर डायरेक्शन से पढ़ेंगे ना तो वो इन सब चीज़ों को बहुत पॉजिटिव चीज़ों से बताएंगे, पॉजिटिव सेंस में बताएंगे कि हमने कॉलोनाइज किया, हमने मॉडर्नाइज किया। वो कहेंगे कि हमने स्कूल प्रोवाइड किए, वो कहेंगे हमने ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम बनाया दिया, वो कहेंगे हमने इनको कपड़े पहनना सिखाया, वो कहेंगे हमने इनको हेल्थ केयर सिखाया, हमने इनको दवाइयाँ दी है तो बीमारियों से लड़े रहते थे, हमने इनको ट्रांसपोर्टेशन मीन्स दिए, हमने इनको पक्के घर दिए, ठीक है, लेकिन हमने इनको डैम्स दिए, हमने इनको टेलीग्राफ दिया, हमने इनको इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करी, हमने इनको टेली, टेलीफोन यानी कि कम्युनिकेशन की सर्विसेज प्रोवाइड करे, हमने इनको इनके ही रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट करने के मेथड इनको सिखाए, हमने इनको हंटिंग गैदरिंग से सिविलाइजेशन की तरफ ले गए। वो इस तरह पोर्ट्रे करते हैं, ठीक है, लेकिन हम उस डायरेक्शन से नहीं पढ़ते। मैंने बोला ना हमारा भारत के इतिहासकारों का आउटलुक जो है वो थोड़ा सोशलिस्टिक होता है, ठीक है। और खास तौर पर मेरा, मैं वैसे अभी अपनी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी डिस्क्लोज तब करूंगा जब मैं आपको सोशलिज्म, कम्युनिज्म, निहिलिज्म ये सारी चीजें एक्सप्लेन कर दूंगा। उसके बाद मैं अपनी सोशलिस्टिक, अपनी जो है वो पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज के साथ आपको इंडल्ज करना शुरू करूंगा, ठीक है। खैर आगे देखिए, Now, contempt for the traditional culture and admiration of European life undermined stable societies and caused identity problems for Africans. Slavery was perhaps one of the most gruesome and ghastly crimes which the Africans suffered. तो स्लेवरी के ऊपर तो हमने पढ़ ही लिया, ठीक है। It will never remain, it will forever remain a blot on the face of human civilization. ठीक है, मानवता के ऊपर एक धब्बा रहेगा africa में जो भी घटनाएँ घटी हैं।
Millions lost lives, millions were uprooted from their families and kinship ties were broken. The slaves suffered some of the most inhuman and humiliatory treatment ever rendered by a man to another man. The most troublesome political legacy of the colonial period was the division of African continent. Long-term rival chiefdoms were sometimes united, while at other times kinship groups were split between colonies. Artificial boundaries that combined or unnaturally divided groups created problems that plagued African colonies during European occupation. These boundaries continue to create problems for nations that evolved from former colonies. देखिए यही चीज़ें मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, एक्चुअली मैंने आपको बता दी है सारी चीज़ें, ठीक है। जो पार्टीशंस हुए उसकी वजह से समस्या ये हुई कि अब मान लीजिए एक दो ट्राइब्स हैं, दोनों आपस में हजारों सालों से लड़ रही हैं, african ट्राइब्स, उनको एक कॉलोनी में डाल दिया आपने और अब वो लड़ेंगे ही ऑब्वियस से, क्योंकि अब वो नज़दीक आ गए हैं और ठीक है, पहले तो वो अपनी ज्योग्राफिकल बाउंड्री से दूर रहते थे, राइट। अब सिमिलरली दो जो है वो रिश्तेदार ट्राइब्स थी, उनको आपने दो अलग-अलग कॉलोनीज में बांट दिया। तो इस तरह जो है वो ये एक बहुत बड़ी समस्या रही जो कि आज तक जूझ रही है वहां की ट्राइब्स इस चीज से। किनशिप्स बट गई और राइवलरीज जुड़ गई आपस में, ठीक है। उसके अलावा कल्चरल आइडेंटिटी जो है वो खो गई अफ्रीकन्स की, प्लस जो ह्यूमिलिएशन उनको सहना पड़ा है और जो इनह्यूमेन ट्रीटमेंट हुए, इनह्यूमेन ट्रीटमेंट में बोल रहा हूं ना, दो घोड़ों के साथ बांध दिया और चीर दिया, कुत्तों को खिला दिया, ठीक है, चमड़े के कांटेदार कोड़े उनकी पीठ पर मारे गए, तब तक, तब तक मारे गए जब तक मर ना जाए ब्लीडिंग से व्यक्ति, ठीक है, मतलब तब तक मारते रहो, तब तक उसकी हड्डियां एक्सपोज कर दो जब तक मर ना जाए वो ब्लीडिंग से, सबके सामने पेड़ के सामने, पेड़ पर बांध कर। ये तो केवल सजाएं की बात कर रहा हूं मैं, उसके अलावा मरते दम तक काम करवाना, समझ रहे हैं, तब तक काम करवाया व्यक्ति से, खाने को कुछ नहीं दिया तब तक काम करवाया जब तक व्यक्ति मर नहीं गया। कई कई दिनों तक खाने, खाने को ना देना, बीमारियां फैलाए रखना, क्यों? जस्ट बिकॉज अपना कॉलोनियल इंटरेस्ट उन्हें जो है वो बना कर रखना है, ठीक है। तो ये सारी चीजें, ये सारे पॉइंट्स मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो ये तो सारे थे नेगेटिव, नेगेटिव इंपैक्ट्स क्या पड़े। अब देखते हैं कुछ पॉजिटिव इंपैक्ट्स हैं या नहीं है, ठीक है। On the positive side colonialism reduced local warfare. Positive side हमें लानी पड़ेगी ढूंढ के कहीं ना कहीं से, ठीक है। लोकल वॉरफेयर यानी कि जो ट्राइब्स आपस में लड़ती थी वो बंद हो गए, ठीक है। वो ट्राइब्स आपस में तब लड़ती थी जब वो लड़ सकते थे, जब उनके पास सामर्थ्य था। अब जब खाने को किसी के पास ही नहीं है, सारे भूखे हैं, तो वो आपस में लड़ेंगे क्यों, ठीक है। पहले तो पॉलिटिकल अथॉरिटी के लिए लड़ते थे आपस में वो, अब पॉलिटिकल अथॉरिटी जब है ही नहीं तो लड़ेंगे क्यों, ठीक है। सो पॉजिटिव साइड अगर आप कह लीजिए, colonial, colonialism reduced local warfare. Now under the control of European military, raids between rival tribes were reduced.
आपस में ट्राइब्स जो हैं वो एक दूसरे को रेड नहीं कर रही थी। ह्यूमैनिटेरियन, अब यहाँ पर ह्यूमैनिटेरियन एफर्ट ज़रूर है। अब जब मैं कॉलोनियलिज्म की बात करता हूँ ना, तो केवल मैं कॉलोनियलिज्म का डार्क चेहरा आपको दिखाता हूँ। इसका मतलब ये नहीं है कि यूरोप में ह्यूमैनिटी मतलब इंसानियत नहीं थी लोगों में। बहुत सारे ऐसे लोग भी थे जो कॉलोनियल स्फीयर में ही थे, लेकिन इंसानियत भी भरी थी उनके अंदर। तो उन्होंने अफ्रीका के लोगों के लिए जो है वो दवाइयाँ प्रोवाइड करी हैं, उनको हॉस्पिटल दिए हैं, उनको खाने, खाना वगैरह प्रोवाइड करते हैं, तो वो सारी चीज़ें भी थी, ठीक है। लेकिन बड़े लेवल पर नहीं थी ना, बड़े लेवल पर तो एक्सप्लॉयटेशन ही था। Humanitarian efforts in some colonies improved sanitation and led to the establishment of hospitals and schools. As a result, lifespan increase and literacy rates improved. ठीक है, अफ्रीका में लाइफ स्पैन बढ़ा है, बिल्कुल बढ़ा है, ठीक है, किसकी वजह से? ह्यूमैनिटेरियन एफर्ट्स के, किन के? कॉलोनिस्ट के। As a result, lifespan increase and literacy rates, rates improved. One of the positive impacts was the economic expansion. African products came to be valued on the international market. To aid the economic growth, African colonies gained railroads, dams, and telephone and telegraph lines. But for the most part, these only benefited European businesses, business interests, not African lives. तो अफ्रीका में नया इंफ्रास्ट्रक्चर तो आया, बोथ एडमिनिस्ट्रेशन का as well as transportation communication का, लेकिन उससे फायदा केवल कॉलोनिस्ट को हुआ। अफ्रीकन्स को कॉलोनिस्ट के जाने के बाद भी उसका ठीक तौर पे फायदा नहीं हो पा रहा आज तक। क्यों? क्योंकि उनकी इकॉनमी इस तरह उभर ही नहीं सकी। ठीक है, मैं आपको डीकॉलोनाइजेशन वाला जो प्रोसेस समझाऊंगा ना वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद, ठीक है, वो जो मैप मैंने आपको दिखाया ना कि कौन सा देश कब कॉलोनाइज हुआ अफ्रीका का, ठीक है, उसी मैप को ना हम डीकॉलोनाइजेशन वाले टॉपिक में डिटेल में पढ़ेंगे। उसमें मैं समझाऊंगा कि वर्ल्ड वॉर टू के बाद जब डीकॉलोनाइजेशन हुआ तो कौन सा देश कब आज़ाद हुआ। तो दोनों मैप्स को हम कंपेयर करेंगे कि अफ्रीका का कौन सा देश कब कॉलोनी में कन्वर्ट हुआ था और कब कौन सा देश आज़ाद हुआ उस कॉलोनी से। फिर उसके बाद उसमें किस, किस तरह की सरकार एस्टेब्लिश हुई, कौन उसका नेता रहा और क्यों वो सरकार लंबे समय तक नहीं टिक पाई। और प्रेजेंट डे का जो सिनेरियो लेकर आएंगे ना हम अफ्रीका का, ठीक है, वहां समझेंगे वर्ल्ड वॉर टू के बाद। तो जुड़े रहिए, ये सारी चीज़ें कंक्लूड होंगी। मैंने बोला ना कॉन्सेप्ट जनरेट कर दूंगा बहुत बेहतरीन, लेकिन मैं एक चीज़ और बोलता हूँ साथ में कि ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्स भी इकट्ठा करेंगे, डरिए मत, जुड़े रहिए लेकिन, और शेयर करिए वीडियो को। ये बच्चे चालीस पचास वीडियो देखते हैं, हज़ार तीन हज़ार वीडियोस देखते हैं, मतलब हज़ार तीन हज़ार व्यूज़ होते हैं वीडियोस पे। मेरे को अजीब सा लगता है कि मैं इतना एफर्ट कर रहा हूँ। ये सारी पीपीटीज लिखना हाथ से, हाथ से लिखना, ठीक है, बीस बीस पंद्रह पंद्रह बीस बीस पीपीटीज प्लस रिसर्च करना, आठ दस किताबों से पढ़ना, ठीक है, केवल इंडिया के सोर्सेज नहीं ग्लोबल सोर्सेज से भी दुनिया भर की रिसर्च करके इतनी सारी चीज़ें मैं इकट्ठा करता हूँ आपके लिए। और फिर जब मैं पढ़ाता हूँ तो केवल पाँच छः हज़ार बच्चा उसको देखता है, तो मतलब ठीक नहीं लगता। इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है study iq, और आपके पास इतना पोटेंशियल है इस वीडियोस को फैलाने का, तो मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप शेयर करें, ठीक है।
तो खैर यहां पर आकर अब लास्ट में इस मैप को हम समझते हैं, ठीक है। ये है आपका मैप, द ट्रांसफॉर्मेशन, चेंज क्या आया, ओल्ड ऑर्डर नया ऑर्डर। अब देखिए old order versus new order मैंने आज नहीं इसलिए इंक्लूड किया क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप खुद से सोचें, इसलिए मैं आज मैं लास्ट में कह रहा हूं कि इस पूरे के पूरे अफ्रीका का जो कॉलोनाइजेशन हुआ है इसमें old order versus new order ढूंढिए कहां कहां पर है, ठीक है, कहां कहां पर आप old order versus new order का फंडा लगा सकते हैं। तो ये है 1880 का मैप और ये है उन्नीस सौ तेरह का मैप। ये इस मैप में हम क्लियरली देख सकते हैं कि जो यूरोपियन शक्तियां हैं वो केवल कोस्ट लाइन में है, ठीक है। इस मैप में क्या देख रहे हैं हम, यूरोपियन शक्तियां कहां पर हैं, कोस्ट लाइन में। और इस मैप में हम देख रहे हैं कि यूरोपियन शक्तियां पहुंच गई हैं मेनलैंड अफ्रीका में, ठीक है। जो नीले वाला हिस्सा है मैंने आपको बताया फ्रांस, पिंक वाला ब्रिटेन। उसके अलावा आप ये साइड में जो बॉक्सेस हैं इसमें ढूंढ कर, मैं साइड हो जा रहा हूं, इसकी फोटो खींच लीजिएगा या आप अगर डाउनलोड करेंगे विकीपीडिया मिल जाएगा आपको मैप ये, ठीक है। Scramble for Africa topic Wikipedia पे सर्च कीजिएगा, वहां पर आपको ये मैप मिल जाएगा। उस मैप को आप डाउनलोड करेंगे तो, या गूगल पे, गूगल पे मिल जाएगा मैप ये, और एक्सपेंड करके देखिएगा तो आपको समझ आएगा। वही जो मैंने आपको पहले बताया ना, कहाँ कहाँ पर किस किस ने कॉलोनीज एस्टेब्लिश करी हैं। तो देखिए मेनलैंड की कॉलोनीज, अब मेनलैंड में आपने एक ट्रेंड देखिए इस वाले मैप में, ठीक है, 1913 वाले मैप में, नॉर्थ ईस्ट अफ्रीका से लेकर पूरा का पूरा दक्षिण तक, ठीक है। सो नॉर्थ ईस्ट से लेकर पूरा का पूरा दक्षिण तक जो है वो किसके कंट्रोल में है, यानी पूरा का पूरा african कॉन्टिनेंट पे एक पूरा डायगनली जो है वो ब्रिटेन ने कंट्रोल किया है, ताकि दो बहुत important trading point, Cape of Good Hope जो कि कनेक्ट कर रहा है अटलांटिक ओशियन से इंडियन ओशियन को, और स्वेज कनाल जो कि कनेक्ट कर रहा है रेड सी से मेडिटरेनियन को। और वो स्वेज कनाल वाला पॉइंट और केप ऑफ गुड होप वाला पॉइंट, वो दोनों जो है वो मेनलैंड यूरोप के माध्यम से कनेक्ट कर दिए ब्रिटेन ने। अब देख लीजिए यहाँ पे, ठीक है, बीच में बेल्जियम पड़ जाता है, लेकिन बेल्जियम जो है वो ब्रिटेन का साथी है, ठीक है। तो ब्रिटेन के लिए बेल्जियम से रास्ता है। कॉन्गो वाला जो रीजन है वो बेल्जियम के कंट्रोल में, ठीक है। और जो अंत में आजाद रहे वो है लाइबेरिया और इथियोपिया, क्योंकि लाइबेरिया जो है वो एस्टेब्लिश किया गया, यहां पर देखिएगा वेस्ट कोस्ट में, अफ्रीका के वेस्ट कोस्ट में आपको लाइबेरिया नजर आएगा। लाइबेरिया जो है वो एस्टेब्लिश किया गया है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका द्वारा, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में जब सिविल वॉर हुई उसके बाद जब स्लेवरी हटाई गई थर्टीन्थ अमेंडमेंट से, तो उन्होंने ये डिसाइड किया कि जो अफ्रीकन यूएस में नहीं रहना चाहते, जिनकी बहुत बुरी हालत है, उनको हम अफ्रीका छोड़कर आते हैं। तो यूएस जो है वो अफ्रीका लेकर आए उन्हें और उनके लिए एक अलग से एक नेशन एस्टेब्लिश कर दिया लाइबेरिया।
जिस पर यूएस का इन्फ्लुएंस था। तो आप बोल सकते हैं इनडायरेक्टली एक कॉलोनी थी यूरोप की, वहाँ यूएस की अफ्रीका में, ठीक है। सो ये मैप आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस मैप को जो है वो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं तो डाउनलोड कर लीजिए, आपको मिल जाएगा। यहाँ पर मैं आज के सेशन को कंक्लूड करता हूँ। आई होप आपको मजा आया होगा आज पढ़ने में। आई होप आपको समझ आया होगा कि अफ्रीका का ये scramble है, ये पूरा का पूरा क्या है, ठीक है। इसके पॉलिटिकल, सोशल, इकोनॉमिकल, आइडियोलॉजिकल और इमीडिएट कारण, ये सब आई होप आप समझ चुके होंगे, ठीक है। क्योंकि मैंने कॉन्सेप्ट बताया ना, आप धीरे धीरे उनको थ्रेड इन करना शुरू कीजिए, ढूंढिए इन सारी चीज़ों को। पॉलिटिकल कारण क्या थे, सोशल कारण क्या थे, आइडियोलॉजिकल कारण क्या है, इकोनॉमिक कारण क्या है, रिलीजियस कारण क्या है, अगर है तो, ठीक है। सो आज मैं यहाँ पर सेशन को कंक्लूड करता हूँ। जो सवाल मैंने पूछे हैं उनका जवाब मुझे कमेंट के माध्यम से दीजिएगा, और सेशन अच्छा लगा बुरा लगा कमेंट जरूर डालिएगा। मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, थोड़ी मेहनत आप भी करें, और शेयर करने में ध्यान दें। और प्रीवियस सेशंस अगर नहीं देखे हैं so make sure you watch all those previous sessions. The link for the video previous session के लिए जो प्लेलिस्ट का लिंक है वो इस वीडियो के नीचे जो पिन कमेंट है वहाँ पे मिल जाएगा। या अगर आप सिंपली यूट्यूब के सर्च बार पर मेरा नाम लिखते हैं विशाल चौहान तो प्लेलिस्ट आ जाएगी study iq की। उस प्लेलिस्ट को एक्सेस कीजिएगा, पिछले सेशंस देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप चाहते हैं, अगर आप सिविल सर्विसेज की तैयारी करें घर बैठे, तो सिविल, सिविल सर्विसेज के लिए study iq आपके लिए एक स्मार्ट कोर्स लेकर आया है। उस स्मार्ट कोर्स को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। उसमें एक हज़ार से ज़्यादा वीडियोस हैं, डेली करंट अफेयर अपडेट होता है, डेली की आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस, डाउट सॉल्विंग वगैरह सब कुछ, सब कुछ अवेलेबल है। Make sure you subscribe to that plan, ठीक है। सो आज के सेशन को मैं यहाँ कंक्लूड करता हूँ। अगर कोई डाउट्स हैं तो मुझे कमेंट में बता दीजिएगा, ठीक है। मैं आगे आने वाले सेशंस में उन डाउट्स को कवर करूंगा। लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मैंने अभी भी रोक ली हैं, क्योंकि विश्व युद्ध के दौरान मैं उनके जवाब दूंगा। क्योंकि डीकोलोनाइजेशन का जो हम चैप्टर पढ़ेंगे ना पूरा, african कंट्रीज को अभी तो कॉलोनाइज किया हमने इन्हें, आज जब हम डीकोलोनाइज करेंगे ना इन्हें, तब इन यहीं से जो है वो आगे पकड़ेंगे इस टॉपिक को, ठीक है। और क्योंकि अभी तो मुझे आपको साउथ ईस्ट एशिया और जापान के द्वारा और यूएस द्वारा किए गए जो, जो कॉलोनियल एक्सपेंशन है वो भी पढ़ाना है, तो वहाँ पर भी बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारा कॉन्सेप्ट हमारा इंक्लूड हो जाएगा, ठीक है। सो आज के टॉपिक को यहाँ मैं कंक्लूड करता हूँ। मेरा नाम है विशाल चौहान, मैं मिलूंगा आपसे अगले टॉपिक पे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Take care.